Hello students, welcome back the channel Dinesh sir live study. आज का ये लेक्चर काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि बहुत दिनों से जो One Shot Lecture रुके थे अब वो शुरू हो रहे हैं कंटिन्यू। मैंने ऑलरेडी पांच चैप्टर के बना दिए थे। अब इंटीग्रेशन, ये जो चैप्टर है इंडेफिनिट इंटीग्रेशन मैथ्स टू के अंदर चैप्टर नंबर थ्री, यहाँ से हम कंटिन्यू कर रहे हैं। और आज के एक ही लेक्चर के अंदर पूरा का पूरा चैप्टर जो मैं अच्छे से समझा के देने वाला हूँ, पूरे चैप्टर की समरी के साथ, पूरे चैप्टर के एक्सरसाइज के साथ कि इस पूरे चैप्टर में कितने टॉपिक्स हमें कवर करने हैं, कौन से एक्सरसाइज में किस टाइप के क्वेश्चंस हैं, उस टाइप के क्वेश्चंस के एग्जाम्पल लेके भी सॉल्व करके दिखाऊंगा। जिससे क्या होगा कि अगर आपने पूरा चैप्टर अच्छे से नहीं पढ़ा है या पूरा चैप्टर पढ़ने के लिए अब आपके पास टाइम नहीं है, तो अगर आप ये लेक्चर देखते हो, सिर्फ एक लेक्चर, इसमें जितने भी मैक्सिमम टॉपिक्स हैं, मैक्सिमम फॉर्मूलेज हैं, टाइप्स हैं, कौन कौन से टाइप्स के क्वेश्चन आएंगे, उस टाइप के क्वेश्चन के लिए पर्टिकुलर एक तरीका होता है, वो कैसे लगाएं, तो ये सब कुछ बताना चाहूँगा आज मैं <clears throat> एक ही लेक्चर में। यहाँ पर हमारा जो मिशन है हंड्रेड में से हंड्रेड मैथ्स में लाना है। इसके लिए बच्चे स्टार्टिंग से ही सब कुछ कर रहे हैं। तो उन बच्चों के लिए जिन्होंने पहले से तैयारी की है, इंटीग्रेशन चैप्टर पूरा पढ़ा था, उनके लिए भी एक ओवरऑल समरी होने वाला है। और जिन बच्चों को अभी डर लग रहा है कि मुझे ये चैप्टर नहीं आ रहा है, उनके लिए भी एक वरदान साबित होगा आज का लेक्चर। इस लेक्चर को एंड तक जरूर देखना। इस लेक्चर के बाद क्वेश्चन बैंक जो आया है उसके सोल्यूशन भी दूंगा, उसके लिए अलग से वीडियो आएगा। तो चलो शुरू करते हैं। शुरुआत करेंगे चैप्टर की समरी के साथ कि ये जो चैप्टर है, बच्चों को बहुत डर लगता है, डरने की कोई जरूरत नहीं है यार। आपने डेरिवेटिव यानी डिफरेंशिएशन चैप्टर इतने अच्छे से किया हुआ था, वो चैप्टर अगर आता है ना तो ये जो कंसेप्ट आप सीखोगे उसके बाद आपको पता चलेगा अरे बहुत आसान चैप्टर है यार इंटीग्रेशन। अगर आपको डिफरेंशिएशन आया है तो ये बिल्कुल उसका उल्टा प्रोसेस है। डिफरेंशिएशन में जब हम ऐसे जाते थे ना तो इंटीग्रेशन में उल्टा आना है, बस रिवर्स आना है। अगर डिफरेंशिएशन के फॉर्मूले आपको ऐसे याद है ना तो इंटीग्रेशन के फॉर्मूले ऐसे याद करने हैं, समझ रहे हो, मतलब उल्टा याद करना है। तो एकदम आसान है, बस देखते रहो। समरी में मैं आपको बताना चाहूंगा कि पूरा जो ये चैप्टर है, इस चैप्टर के अंदर टोटल कितने एक्सरसाइज है। जैसे कि आपको पता है एक्सरसाइज 3.1, 3.2 जो है वो ए बी सी पार्ट में इस तरीके से 3.2 जो है बटा हुआ है ए बी सी, थ्री पार्ट्स में बटा हुआ है 3.2। फिर एक्सरसाइज है 3.3, फिर एक्सरसाइज है 3.4, यानी कि इतने सारे एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज 3.1 और 3.2, 3.3, 3.4। एक्चुअल में चार ही एक्सरसाइज है, बट जो दूसरा 3.2 एक्सरसाइज है वो ए बी सी पार्ट में बटा हुआ है। ऐसा क्यों? इस चैप्टर के अंदर बेसिकली तीन चीजें आपको सीखनी है। क्या तीन चीजें हैं वो? एक तो है इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन बाय, पहला है सब्स्टिट्यूशन, इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन, ये एक मेथड है। दूसरा है इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, और तीसरा है पार्शियल फ्रैक्शन, तीसरा है पार्शियल फ्रैक्शन। इन तीन चीजों को ध्यान में रखो, बस पूरे चैप्टर में ये तीन चीजें ही हैं। क्या है, इंटीग्रेशन करना है, पहला है सब्स्टिट्यूशन मेथड से इंटीग्रेशन करो, ओके, सब्स्टिट्यूशन मेथड से। दूसरा इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स करो। इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स मतलब क्या होता है, you into we rule होता है, इस तरह से, इसको बोलते हैं इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। सब्स्टिट्यूशन क्या होता है कि जैसे tan x है, उसको मैंने tan x को t substitute कर दिया, जिससे क्या हो गया, जो दिया हुआ क्वेश्चन थोड़ा सिंपल हो जाए। <clears throat> तो इस तरह से पार्शियल फ्रैक्शन क्या होता है कि सपोज इस तरह का कोई क्वेश्चन है, p x plus q upon a x square plus b x plus c, इस तरह से है, ओके, तो इसको स्प्लिट करना, इसके फैक्टर्स निकालना और दो अलग अलग फ्रैक्शन बना देना। जैसे कि सिंपल तरीके से बताना चाहूंगा कि समझो टू एक्स प्लस थ्री है अपॉन एक्स माइनस वन और एक्स प्लस टू है, तो मैं क्या करता हूँ इसको टू एक्स अपॉन, थोड़ा सा इधर लेना चाहेंगे, देखो जरा, two x upon x minus one plus three upon x plus two. तो ये मैंने क्या किया, एक फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन मतलब न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर होता है, उसको दो टुकड़े में बांट दिया, किसी एक चीज को दो टुकड़ा कर दिया। तो इसको हमने क्या किया, जो एक फ्रैक्शन था उसको पार्शियल फ्रैक्शन कर दिया, ठीक है। तो ये एक तरीका होता है। इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स में मैंने क्या बताया, you into we rule, जैसे डिफरेंशिएशन में था ना, u derivative of v plus v derivative u, वैसे इंटीग्रेशन में भी u into we होता है। दो अलग अलग फंक्शन का अगर मल्टीप्लाई है तो उसको किस तरह से हम इंटीग्रेट करेंगे, वो तरीका, उसका एक फॉर्मूला है जो आपको देखना है। सब्स्टिट्यूशन में जैसे मैंने बताया कि जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें किसी एक टर्म को हम सब्स्टिट्यूट कर देते हैं जिससे वो सिंपली हो जाए और इंटीग्रेट हो जाए। तो बस ये तीन अगर टॉपिक्स आपको पता है, तीन चीजें सीखनी है पूरे चैप्टर में, बस इसी के ऊपर है। कैसे, चलो आओ मैं वापस से समरी में आता हूँ। 3.1 जो है, 3.1 एक्सरसाइज, उसमें क्या सीखना है हमें, तो एलिमेंट्री ट्रांस एलिमेंट्री इंटीग्रेशन है। इंटीग्रेशन मतलब क्या, जो बेसिक फॉर्मूले होते हैं, एलिमेंट्री यानी बेसिक, जितने भी इंटीग्रेशन के बेसिक फॉर्मूले हैं उसके ऊपर बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन आपको 3.1 में दिए हैं बेसिक फॉर्मूले के ऊपर। जैसे डिफरेंशिएशन में जो फॉर्मूले थे वही फॉर्मूले उल्टा करके इंटीग्रेशन में, तो उसी को सीखना है। तो उसी के बेसिस पर 3.1 में बहुत सारे बेसिक इंटीग्रेशन के क्वेश्चन हैं जो आपको प्रैक्टिस करने हैं। अभी मैं एग्जांपल भी कराऊंगा। 3.2 जो पूरा का पूरा 3.2 है, ये इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स वाला है। पूरा का पूरा 3.2 जो है इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स से करना है, याद रखो 3.2 में इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स करना है। 3.3 जो है, एक मिनट, टू, 3.2 जो है इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन है, रॉन्ग हो गया, एक मिनट।
3.2 जो है, 3.3 है इंटीग्रेशन बाय पार्ट, पूरा का पूरा 3.2 जो है वो इंटीग्रेशन बाय सब्सटीट्यूशन है। एक मिनट है, मैंने जो पार्ट्स बोला वो 3.3 में, पूरा का पूरा 3.2 ए बी सी तीनों के अंदर इंटीग्रेशन बाय सब्सटीट्यूशन करना है। 3.3 जो है वो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स है। 3.3 में क्या है, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स है। और 3.4 में क्या है, इंटीग्रेशन बाय पार्शियल फ्रैक्शन है। तो बस जो मैंने यहां पर अभी देखो तीन टॉपिक बताए, इंटीग्रेशन बाय सब्सटीट्यूशन, इस बेसिस पर पूरा का पूरा कौन सा एक्सरसाइज है, 3.2, उसमें ए बी सी तीनों है। ओके, इस तरह से तीन एक्सरसाइज है, इस तरह से। 3.3 जो एक्सरसाइज है वो क्या है, वो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स है। और 3.4 जो एक्सरसाइज है वो पार्शियल फ्रैक्शन है। और इसके बाद कोई एक्सरसाइज नहीं है, मिसलेनियस है। तो यहाँ पर ये चैप्टर फिनिश हो जाता है। क्या शुरू होते ही खत्म? रुको अभी तो समरी बता रहा हूँ। <laughs> फिर से देखो, अब 3.1 में जैसे मैंने बताया कि एलिमेंट्री इंटीग्रेशन के क्वेश्चंस है, अभी मैं बताऊंगा कैसे कैसे हैं। 3.2 जो इंटीग्रेशन बाय सब्सटीट्यूशन है उसमें हम कुछ ना कुछ सब्सटीट्यूट करेंगे। दूसरा 3.2 का जो बी है उसमें कुछ स्पेशल इंटीग्रेशन भी है, जैसे कि integration of one upon x square plus a square, x square minus a square, a square minus x square, इस टाइप के कुछ जो स्पेशल इंटीग्रेशन है, इसमें स्क्वायर रूट वाले भी आ जाते हैं, रूट में x square plus a square, और बाद में वो सब्सटीट्यूशन करके भी कर सकते हैं उसको। और कुछ इस टाइप के जो क्वेश्चंस हैं 3.2 सी के अंदर। ओके, तो अभी वो देखेंगे। 3.3 के अंदर इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स मतलब क्या कि दो अलग अलग फंक्शन मल्टीप्लाई होके आएंगे u into we type से, इस तरह से, तो उसको इंटीग्रेट करने के लिए हम ये फॉर्मूला लगाएंगे। और 3.4 जैसे बताया पार्शियल फ्रैक्शन, पार्शियल फ्रैक्शन, तो ये भी हम देखेंगे, इसमें बहुत सारे अलग अलग टाइप्स हैं। ओके, कोई एक फ्रैक्शन होगा उसको ब्रेक करके दो फ्रैक्शन, तीन फ्रैक्शन में करके अलग अलग करके इंटीग्रेट करते हैं। तो ये बेसिक चीज़ें हैं, पूरे चैप्टर की समरी है। तो इतना समझ जाओ, जब भी आप इंडेफिनेट इंटीग्रेशन करते हो तो ये 3.1, 3.2 में ABC, 3.3 और 3.4 फोर एक्सरसाइज करने हैं। वैसे तो देखा जाए तो 6 एक्सरसाइज है एबीसी की वजह से। अब आगे चलते हैं। अभी जो सबसे पहला था, एक मिनट, यहाँ पर हम शुरू से शुरुआत करते हैं कि 3.1 जो है उसमें जो एलिमेंट्री फॉर्मूले आपको आने चाहिए, यानी बेसिक फॉर्मूले आपको आने चाहिए, इंटीग्रेशन के सारे फॉर्मूले की जो लिस्ट है वो अब मैं पहले आपको याद करवाता हूँ, बताता हूँ, रिवीजन भी हो जाएगा आपका, और किस तरह के क्वेश्चन आएंगे वो देखेंगे। तो यहाँ पर आप बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट चालू हो रहा है आपके लिए कि फॉर्मूलेज याद करने वाले हैं आप लोग। ओके, और जैसे मैंने बताया कि अगर आपको डेरिवेटिव के फॉर्मूले सब आते हैं यानी डिफरेंशिएशन के, तो ये फॉर्मूले भी सब आपको आ ही जाएंगे। चलो फटाफट देखो, मैंने एक फॉर्मूले की लिस्ट बनाई है और उसका फॉर्मूला याद करना है, और आपको अगर याद है तो आप मेरे साथ बताते जाओ। देखो integration x raise to n, okay, derivative में क्या करते थे, एन पहले आ जाता था, यहाँ एन माइनस वन करते थे। यहाँ इंटीग्रेशन में क्या करेंगे, एक्स रेस टू ये जो एन है उसी के पावर में प्लस वन कर देंगे और अपॉन एन प्लस वन कर देंगे। और जब भी आप इंटीग्रेट करते हो हमेशा एक कांस्टेंट बाहर आता है। एक बात याद रखना है, इसका इंटीग्रेशन ये है तो इसका डेरिवेटिव ये रहेगा, समझ में आ रहा है? उल्टा। अगर कोई कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो होता था, बट इंटीग्रेशन में क्या होता है, कांस्टेंट का इंटीग्रेशन करोगे, देखो जब भी इंटीग्रेशन करते हैं तो ये इंटीग्रेशन का सिंबल और डीएक्स हट जाता है, के इंटू एक्स आ जाएगा और हमेशा की तरह प्लस सी आएगा। ई रेस टू एक्स का इंटीग्रेशन वही आएगा, ई रेस टू एक्स का डेरिवेटिव भी वही होता है, इंटीग्रेशन भी वही रहेगा। ए रेस टू एक्स का derivative a raise to x into log a होता था, यहाँ पर ए रेस टू एक्स का integration a raise to x derivative में इंटू लॉग ए आता था, यहाँ पर डिवाइड कर देंगे लॉग ए से और प्लस सी हमेशा रहेगा। वन अपॉन एक्स किसका इंटीग्रेशन होता था, one upon x log x का derivative, sorry one upon x किसका डेरिवेटिव होता था, तो one upon x log x का डेरिवेटिव होता था, तो वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन लॉग एक्स, यानी जो डेरिवेटिव है ना बिल्कुल उसका उल्टा करना है। लॉग एक्स का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स, तो वन अपॉन एक्स का integration log x. Differentiation chapter आपने याद किया अच्छे से फॉर्मूलेज वगैरह, तो ये भी फॉर्मूले आपको याद है, उल्टा करना है सिर्फ। वन अपॉन रूट एक्स, देखो रूट एक्स का derivative one upon two root x होता था, तो वन अपॉन रूट एक्स का इंटीग्रेशन रूट एक्स और टू आ जाएगा, क्योंकि ये वन अपॉन टू आता था ना, यहाँ टू आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ प्लस सी भी लिखना है। तो इस तरह से ये कुछ बेसिक है। देखो वन से लेके सिक्स जो है नॉर्मल इंटीग्रेशन के फॉर्मूले जो हमेशा यूज होते हैं, रेगुलर यूज होते हैं। अभी कुछ ट्रिगो वाले फॉर्मूले होते हैं जो आपको याद रखने हैं इंटीग्रेशन में, जैसे साइन एक्स, साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है कॉस एक्स और प्लस सी, यहाँ पर क्या होगा, ये डी एक्स और इंटीग्रेशन हट जाएगा। डेरिवेटिव में क्या करते थे कि साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स होता था, इंटीग्रेशन में भी साइन एक्स का इंटीग्रेशन कॉस एक्स है। डेरिवेटिव में क्या होता था, अगर ये सी से स्टार्ट हो रहा है ये जैसे, तो उसके आंसर में माइनस आता था। इंटीग्रेशन में उल्टा करते, अगर इंटीग्रेशन में आंसर सी से स्टार्ट हो रहा है तो माइनस देंगे। जैसे साइन एक्स का integration cos x, answer c से स्टार्ट हो रहा है तो माइनस आ जाएगा। कॉस एक्स का integration sine x, answer c से नहीं स्टार्ट हो रहा है। टेन एक्स, टेन एक्स का इंटीग्रेशन क्या आएगा, देखो यहाँ पर tan x cot x, tan x, देखो डेरिवेटिव में किसी का डेरिवेटिव टेन एक्स नहीं होता था। डेरिवेटिव में हम लोग जो करते थे टेन एक्स का डेरिवेटिव सेक्स स्क्वायर होता था। एक मिनट बताता हूँ यहाँ से, तो हम लोग क्या करेंगे, सेक्स स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन टेन एक्स होगा। ध्यान से देखो मैं क्या बता रहा हूँ, ये किसी के डेरिवेटिव नहीं थे। कोसेक स्क्वायर एक्स, देखो ये क्या होता था, कॉट एक्स का जो डेरिवेटिव होता था कोसेक स्क्वायर होता था, माइनस में यहाँ सी आंसर सी से स्टार्ट हो रहा है तो माइनस इस तरह से हो गया। सेक एक्स टेन एक्स, ये जो है क्या होता था, सेक एक्स का डेरिवेटिव होता था, सेक एक्स का derivative sec x tan x होता था, तो सेक एक्स टेन एक्स का इंटीग्रेशन सेक एक्स आ गया। कोसेक एक्स कॉट एक्स, ये कोसेक एक्स का डेरिवेटिव होता था माइनस में कोसेक एक्स, और ये सी से स्टार्ट हो रहा है इसलिए माइनस आ गया। ओके, तो ये बेसिकली डेरिवेटिव से हमें आ गए। अब इंटीग्रेशन में ये हमने कुछ प्रूफ करके निकाले थे। टेन एक्स क्या होता है, लॉग ऑफ सेक एक्स होता है। अब यहाँ मॉड भी लिख सकते हैं या ऐसे लिख सकते हैं, log of sec x. Cot x क्या होता है, लॉग ऑफ साइन एक्स होता है। याद रखना है, मॉड लिखो या नॉर्मल फॉर्मूला लिखो, लॉग के बाद मॉड ही लिखना चाहिए। चलो सेक एक्स, यहाँ पर जो सेक एक्स होगा वो क्या होगा, देखो log sec x plus tan x इस तरह से हो जाएगा, log sec x plus tan x हो जाएगा और प्लस सी हो जाएगा। और जो कोसेक एक्स होता है ये क्या होता है, एक minute, cosec x is equal to log cosec x minus cot x इस तरह से हो जाएगा प्लस सी। देखो इस तरह से होता है। तो ये कुछ बेसिक फॉर्मूले जो आपको याद रखने चाहिए। आवाज आ रही है ना? ये आवाज आ रही है। तो यहाँ पर ये जो मैंने कुछ फॉर्मूले यहाँ पर आपको दिए ना, कौन से फॉर्मूले, ये जो tan x है ये डेरिवेटिव में नहीं थे, ये इंटीग्रेशन में हमने प्रूफ करके लाए, ठीक है। यहाँ तक नौ दस ग्यारह बारह, तो इसकी प्रूफ भी है कि कैसे आ रहा है, इसका प्रूफ भी है टेक्स्ट बुक में, अभी वो बताते नहीं जाऊँगा मैं। ओके, One Shot Lecture है, इसको दस शॉट नहीं बनाना है, इसलिए जितना भी होगा शॉर्ट में बता रहा हूँ। ये डायरेक्ट फॉर्मूले याद रखो, प्रूफ चाहिए तो टेक्स्ट बुक में जाओ, ऑलरेडी मैंने मेरे प्रूफ वाले में भी सब प्रूफ करके दिया। तो ये जो है हमने ला दिया। यहाँ पर जो कोसेक एक्स है ना, इसका एक और फॉर्मूला होता है बेटा, मैं बताना चाहूँगा। यहाँ पर जो कोसेक एक्स है इसका एक फॉर्मूला और होता है लॉग और होता है टेन एक्स बाई टू, ये भी इसका फॉर्मूला होता है प्लस सी, इस तरह से। ओके, और ये जो सेक एक्स है इसका भी एक फॉर्मूला होता है, क्या होता है, log log tan x by two plus pi by four, tan x by two plus pi by four plus c, ये एक फॉर्मूला था। यहाँ जगह नहीं है, एक मिनट इसको मिटा देता हूँ, दूसरी जगह लिखता हूँ। Log tan x by two plus pi by four होता है, चलो उसकी ज़्यादा जरूरत नहीं होती, चलेगा इसको इतने दे। ये कोसेक का देखो log tan x by two होता है, ये इस तरह से। चलो अभी आगे देखो, यहाँ पर कुछ ये फॉर्मूले, बेसिक फॉर्मूले कि अगर कोई इंटीग्रेशन है, उसके बाद फ्रैक्शन है इस तरह से न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, और डिनोमिनेटर में कोई एक फंक्शन है, उसी फंक्शन का डेरिवेटिव अगर न्यूमरेटर में है तो इसका आंसर आता है लॉग, लॉग ऑफ डिनोमिनेटर। इसका आंसर क्या आएगा, लॉग ऑफ डिनोमिनेटर, यानी जो लॉग ऑफ एफ एक्स है, इस तरह से। लॉग के बाद हमेशा मॉड दे सकते हैं, और ये इंटीग्रेशन है प्लस सी आएगा। याद रखना ये जो इंटीग्रेशन साइन है और डी एक्स ये दोनों हट जाते हैं। फिर ये अगर समझो ये सेम चीज है, इंटीग्रेशन है, डिनोमिनेटर में कोई एक फंक्शन है बट रूट में फंक्शन है और उसी का डेरिवेटिव ऊपर है न्यूमरेटर में एफ डैश एक्स, तो इसका आंसर आएगा टू टाइम्स ये जो रूट एफ एक्स है वही आ जाएगा और प्लस सी, यहाँ पर लॉग नहीं आएगा। तो एक बेसिक फॉर्मूला यहाँ पर ये भी है, दो याद रखो बहुत काम आते हैं। अगर ये याद रहेगा तो डायरेक्ट आंसर आ जाएगा, नहीं तो फिर इसको प्रूफ करना पड़ता है, चार पांच स्टेप लगेंगे। उससे अच्छा डायरेक्ट ऐसा आ गया ना तो बस डायरेक्ट आंसर लिख दो इंटीग्रेशन। ओके, अब कुछ इनवर्स वाले जो फॉर्मूले थे, देखो साइन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव ये होता था, तो इसका इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा, साइन इनवर्स एक्स और प्लस सी डी एक्स, और ये जो इंटीग्रेशन साइन हट गया, माइनस है मतलब क्या, ये कॉस इनवर्स एक्स है, कॉस इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव ये होता था, तो इसका integration cos inverse x. One plus one upon one plus x square क्या था, टैन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव था, तो बस डेरिवेटिव से याद करो, तो इसका इंटीग्रेशन टैन इनवर्स एक्स। यही जब माइनस में होता है तो यहाँ पर डी एक्स भी है, डी एक्स, यही जब माइनस में होता है तो हम कॉट इनवर्स एक्स लेते हैं इस तरह से। ओके, ये जो है ये क्या था, ये सेक इनवर्स एक्स का जो है डेरिवेटिव था, तो इसका इंटीग्रेशन सेक इनवर्स एक्स, और यही चीज जब माइनस में आई तो ये कोसेक इनवर्स एक्स होगा और प्लस सी, इस तरह से। तो ये कुछ बेसिक फॉर्मूले हैं यहाँ पर, ओके, जो आपको याद रखने चाहिए। आप चाहिए तो स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट ले लो, एक मिनट दो बार में स्क्रीनशॉट लेते हैं ताकि आपको एक ही जगह मिल जाए। आपके टेक्स्ट बुक में भी दिया हुआ है चैप्टर के एंड में। चलो यहाँ से ये स्क्रीनशॉट ले लो, मैं हटता हूँ थोड़ा, दो पार्ट में ले लो स्क्रीनशॉट, ये हो गया। चलो अभी दूसरे पार्ट में ले लो, हाँ अभी स्क्रीनशॉट ले लो, ये हो गया। चलो तो ये हो गए फॉर्मूले, बेसिक फॉर्मूले। अभी वापस आते हैं चैप्टर की समरी पे। यहाँ पर तो जो पूरा का पूरा इंडेफिनिट इंटीग्रेशन चैप्टर है, इसके अंदर जो पहला एक्सरसाइज 3.1 मैंने बताया वो एलिमेंट्री जो इंटीग्रेशन है, यानी मैंने अभी जितने फॉर्मूले बताए उसके बेसिस पर यहाँ पर कुछ इंटीग्रेशन करना है, और जितने फॉर्मूले अभी मैंने बताए उन सारे फॉर्मूले का यूज हर एक एक्सरसाइज में होगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ 3.1 में होगा, लेकिन हर एक एक्सरसाइज की शुरुआत जो है वो अलग तरीके से होगी, जो क्वेश्चन का टाइप अलग होगा।
यहाँ पर जरूरी नहीं कि कोई क्वेश्चन है तो उसको पता लग जाए कि हाँ ये क्वेश्चन है तो इस फॉर्मूले से होगा। क्वेश्चन के फॉर्मूले के बदले इस इंटीग्रेशन में ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिसका एक टाइप होता है, तो हमें अलग अलग टाइप के जो क्वेश्चंस है उनकी तैयारी करनी है कि इस टाइप का क्वेश्चन आया तो हमें ये करना पड़ता है, ऐसे टाइप का क्वेश्चन आया तो हमें ये करना पड़ता है। ओके, और बहुत सारे जो फॉर्मूले है वो याद रखने पड़ते हैं। और जितने फॉर्मूले मैंने बताए, अब स्टार्टिंग तो आप टाइप से करोगे, जो भी टाइप है पार्ट्स, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स है या पार्शियल फ्रैक्शन है, बट जैसे ही दो तीन स्टेप होंगे तो जितने फॉर्मूले मैंने बताए अब वो बीच बीच में आने लगेंगे और उसका यूज आपको करना पड़ेगा। तो चलो अब शुरू करते हैं। जो 3.1 एक्सरसाइज में किस टाइप के क्वेश्चन है, कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करके मैं बताता हूं ताकि आपको पता चले कि कैसे क्वेश्चन 3.1 के हैं। उसके बाद 3.2 और सो ऑन करेंगे हम लोग। 3.1 के बेसिस पर एक एग्जाम्पल हम लेते हैं, कुछ एग्जाम्पल कैसे क्वेश्चन है यहाँ पर। 3.1 जब आप देखते हो तो वहां पर देखो क्वेश्चन जब भी आएगा ना इंटीग्रेशन का, तो एक तो इस तरह से क्वेश्चन लिखा होता है, ऐसे लिखा होता है, dx लिखा होगा, यहाँ fx लिखा होगा और बोले बोला जाएगा सॉलिड, या तो इसको इवेल्युएट करो ऐसा बोला जाएगा। यानी कि एग्जैक्टली ये जो fx है उसका विथ रिस्पेक्ट टू x हमें इंटीग्रेशन निकालना है। बट कभी कभी ऐसा क्वेश्चन लिखा होता है, इन इसके ऊपर लिखा होगा, क्या लिखा होगा, इस तरह से मैं देता हूँ लिख के, integrate integrate with respect to x, इस तरह से लिखा होगा और ये दिया है। तो आप क्या कर सकते हो, आप ऐसा कर सकते हो कि जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को जब लिखोगे तो इसको I consider करके ऐसे इंटीग्रेशन लगा दो, इसको ब्रैकेट लगा दो और ये dx ये खुद से करोगे। अगर integrate with respect to x बोला है तो आप आई और इंटीग्रेशन और dx खुद से लगाओगे। अगर इवेल्युएट करके दिया है इस तरह से, इवेल्युएट इस तरह से दिया है और ये इंटीग्रेशन dx दिया है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। अब देखो I is equal to, I is equal to कैसे करेंगे, देखो अब ये इंटीग्रेशन सबके पास जाएगा, ये इंटीग्रेशन का जो साइन है ये अगर सबके पास जाता है, जैसे थ्री सेक्स स्क्वायर एक्स के पास गया तो उसके साथ ये जो dx है ना, ये इसकी पूंछ होती है, वो भी उसके पीछे पीछे चला आएगा। जैसे इंटीग्रेशन का ये शेडो समझ सकता है सकते हैं, जैसे कि मैं हूँ, मेरी परछाई, जहां मैं जाऊंगा मेरी परछाई मेरे साथ आएगी, वैसे ही ये इंटीग्रेशन का सिंबल होता है, साइन होता है, और ये जहां भी जाएगा dx उसके पास आएगा। तो इंटीग्रेशन पहले टर्म के पास आया तो इसके पास dx आया, माइनस इंटीग्रेशन इसके पास आया फोर अपॉन एक्स तो dx आया, फिर इंटीग्रेशन यहाँ आया one upon x root x तो इसके पास dx आया, फिर माइनस सेवन और इसके साथ dx आया। तो ये मैं बेसिक तरीका बता रहा हूँ इंटीग्रेशन करने का। जो क्वेश्चन है यहाँ पर आप ये समझ रहे हैं कि अगर कोई एक फंक्शन है जिसके अंदर बहुत सारे टर्म्स हैं तो पूरे का इंटीग्रेशन लेने के लिए हम पहले आई उसको मान लेते हैं, I is equal to integration का सिंबल देते हैं और लास्ट में dx लिखना है। ये dx क्या बताता है, विथ रेस्पेक्ट टू x कर रहे हैं। अब क्या करोगे, ये जो इंटीग्रेशन का सिंबल है ये सबके पास लेके गए और dx भी सबके पास लेके आए। अब एक एक करके सबको इंटीग्रेट करेंगे, उसके लिए उसका फॉर्मूला हम देखेंगे। यहाँ जैसे कांस्टेंट वगैरह जो है थ्री है, उसको बाहर ले लो इंटीग्रेशन के, और ये रह गया sec square x d x. थोड़ा सा भी इंटीग्रेट करने के पहले सिंप्लीफाई कर रहे हैं, फोर जैसे है बाहर आ गया, तो अंदर वन अपॉन एक्स बच गया। यहाँ पर one upon x root x है, तो इसको सिंप्लीफाई कर लेना चाहिए रफ के अंदर। कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं हम लोग, देखो यहाँ पर, और सबसे पहले तो इसको डिलीट करते हैं, ये तो ये समझ में आ गया आपको। ओके, तो यहाँ पर जैसे मैं बोल रहा हूँ इसको सिंप्लीफाई करना है, तो सिंप्लीफाई कैसे करोगे, इसको रफ में कर लेना चाहिए। एक्स रूट एक्स है, ओके, तो ये क्या हो जाएगा, ये एक्स रेस टू वन है, ओके, और रूट एक्स मतलब एक्स रेस टू हाफ, तो दोनों मिल गया तो x raise to three by two, तो ये वन अपॉन है, ये x raise to three by two है, और अगर ये वन अपॉन हटा देते हैं तो ये हो जाएगा x raise to minus three by two और ये डी एक्स। ओके, सो इस तरह से उसको मैंने थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दिया। आगे माइनस, फिर इंटीग्रेशन सेवन सेवन बाहर आ गया, अंदर कुछ नहीं है तो वन है समझो, इस तरह से थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दिया। अब इंटीग्रेट करना मैं चालू कर रहा हूँ यहाँ पर। So I is equal to three, देखो सेक्स स्क्वायर, सेक्स स्क्वायर का किसका डेरिवेटिव होता था, tan x का डेरिवेटिव सेक्स स्क्वायर होता था, तो सेक्स स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन tan x हो गया माइनस। ओके, अब यहाँ पर जैसे dx और इंटीग्रेशन दोनों हट जाएगा। जब भी आप इंटीग्रेशन फॉर्मूला यूज करते हो तो ये इंटीग्रेशन का साइन और dx हट जाता है, एक कांस्टेंट आता है, तो ये हर एक टर्म में से एक एक कांस्टेंट आएगा। हम लोग क्या करेंगे, सभी कांस्टेंट को मिला के फाइनली एक लास्ट में एक कांस्टेंट सी लिख देंगे। यहाँ पर फोर है, वन अपॉन एक्स किसका डेरिवेटिव था, लॉग एक्स का, तो लॉग एक्स का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स था, तो वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन लॉग एक्स हो गया। Okay, plus x raise to minus three by two है, इसका इंटीग्रेशन हम कैसे करेंगे, एक्स रेस टू एन जो फॉर्मूला होता था उससे क्या है इसका formula, x raise to minus three by two, इसमें प्लस वन करेंगे और अपॉन में भी minus three by two plus one करेंगे, और फिर माइनस सेवन वन, वन का integration with respect to x क्या आ जाएगा, एक्स। जैसे कि सेवन है, देखो डेरिवेटिव निकालते समय अगर सिर्फ सेवन होता तो इसका डेरिवेटिव जीरो, बट इंटीग्रेशन निकालते समय जो भी दिया रहेगा, जैसे सेवन है या के है तो के में एक्स लगा देते हैं, सेवन है तो सेवन में एक्स लगा देंगे, इस तरह से। तो ये ऐसे करना होता है। ओके, इस तरह से होता है, इसको रफ कर देते हैं। हम्म, चलो अब ये हो गया, क्या आंसर आ गया, बस आंसर आ ही गया। देखो ये सही आ गया, ये भी आ गया, इसको सिर्फ मॉडिफाई करके एक स्टेप और लिखना रहेगा, तो मैं इसको यहीं पर लिख देता हूँ। ओके, क्या लिखूंगा देखो, x raise to minus three by two plus one, rough में करें तो x raise to minus three by two plus one क्या होगा, cross multiply minus three plus two minus one by two आ जाएगा, और अपॉन में भी माइनस वन बाई टू आ गया। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये माइनस वन बाई टू ऊपर गया तो टू अपॉन वन हो गया, माइनस ऊपर ले लिए। ओके, और ये x raise to minus half नीचे आया तो x raise to plus half हो गया। इस तरह से सिंप्लीफाई किए तो, और सिंप्लीफाई करोगे तो क्या आ जाएगा, ये माइनस टू अपॉन ये एक्स रेस टू हाफ मतलब रूट एक्स, तो minus two upon root x. इसको सिंप्लीफाई करने के लिए और एक स्टेप कर सकते हैं, I is equal to जो सॉल्व हो चुका है वैसे ही रखो, जो सॉल्व हो चुका है वैसे ही रखो, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ये ये प्लस हटा देंगे, ओके, और यहाँ पर लिखेंगे माइनस, अरे प्लस इसका जो आंसर आ रहा है minus two upon root x और माइनस सेवन एक्स। अब यहाँ पर एक प्लस कांस्टेंट देना था, देखो ये इंटीग्रेशन और डी एक्स हट चुका है तो यहाँ पर एक कांस्टेंट सी आ जाएगा। ऐसे तो देखा जाए सब में से एक एक कांस्टेंट बाहर आए, C one C two C three, but सबको मिला के एक ही कांस्टेंट लास्ट में लिख दोगे तो ये आपका आ चुका है आंसर, ये फाइनल आंसर इस तरह से आ चुका है। तो कोई भी क्वेश्चन उसको आप इस तरह से सॉल्व करने वाले हो, ठीक है। तो ये 3.1 में जितने भी क्वेश्चन है तो बेसिक जो मैंने बताया इस तरीके से आप सॉल्व करोगे। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 2 भी इस तरह से है, बोला गया इंटीग्रेट द फॉलोइंग। तो आप क्या करोगे, इसका नाम आई लिखोगे, I is equal to इस तरह से करके डी एक्स दे दोगे इसको। ओके, क्वेश्चन में भले ऐसा ना दिया रहे तो आप दे दोगे, अगर क्वेश्चन में ऐसा दिया होगा तो ऊपर लिखा होगा इवेल्युएट, इवेल्युएट मतलब इसको इंटीग्रेट ही करना है। तो कैसे किया जाएगा, अब ये ट्रीगो वाला क्वेश्चन है तो यहाँ पर आपको ट्रीगो के बेसिक फॉर्मूले आने चाहिए, ठीक है। उसके भी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ मैं, ऑल फॉर्मूले ऑफ ट्रिगोनोमेट्री सब याद कर लो बेटा। तो क्या हो जाएगा, देखो इंटीग्रेशन कॉस टू एक्स का बेसिक फॉर्मूला होता है, तीन फॉर्मूले होते हैं, उसमें से पहला जो फॉर्मूला ये है, यही क्यों यूज कर रहा हूँ, because नीचे भी देखो साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर है, तो इसका यूज करने से थोड़ा सा बेनिफिट मिल जाएगा। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स करा रहा हूँ, 3.1 के कुछ एग्जाम्पल्स हैं। ओके, यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, उसको स्प्लिट कर देता हूँ, कॉस स्क्वायर एक्स उसके नीचे ये दोनों आ जाएंगे, साइन स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर एक्स इस तरह से, फिर माइनस है, फिर ये जो साइन स्क्वायर के नीचे इसको ले लेता हूँ, साइन स्क्वायर एक्स के नीचे साइन स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर एक्स। देखो ट्रीगो के क्वेश्चन देख के डरा मत करो। तो अब ये इंटीग्रेशन मैंने इसके पास दिया, इसको इसके पास भी लेके जाता हूँ, फिर ये जो डी एक्स है वो दोनों के पास चला आएगा, यहाँ भी और यहाँ भी, इस तरह से स्प्लिट हो गया। अब क्या करेंगे, कॉस स्क्वायर से कॉस स्क्वायर कट हो गया, यहाँ साइन स्क्वायर से साइन स्क्वायर ऊपर नीचे कट हो गया। So I is equal to बचा क्या, वन अपॉन साइन स्क्वायर वो होता है कोसेक स्क्वायर एक्स, इस तरह से माइनस, यहाँ साइन स्क्वायर से साइन स्क्वायर कट हो गया, वन अपॉन कॉस स्क्वायर क्या होता है sec square x d x. अब आपको देखना है कि कोसेक स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होगा, फॉर्मूला अगर आपने याद किया है तो देखो कॉट एक्स का डेरिवेटिव कोसेक स्क्वायर होता था माइनस में, तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, कॉट एक्स होगा, सी से स्टार्ट हो रहा है इसलिए माइनस दे देंगे, फिर ये माइनस। सेक्स स्क्वायर एक्स किसका डेरिवेटिव था, टेन एक्स का, तो टेन एक्स का डेरिवेटिव सेक्स स्क्वायर था, तो सेक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन टेन एक्स होगा, टेन जो टी से स्टार्ट हो रहा है इसलिए प्लस आएगा, ये माइनस पहले वाला था इसको निगेटिव नहीं कर रहा हूँ मैं, और फिर ये कांस्टेंट सी हमेशा की तरह देना ही है। तो इस तरह से देखो हमें इंटीग्रेट करना होता है, जब तक सिंप्लीफाई नहीं होता। इंटीग्रेशन फॉर्मूला निकालने के बाद अगर सिंप्लीफिकेशन की जरूरत रहे, जैसे मैंने यहाँ किया था देखो इस क्वेश्चन में इंटीग्रेशन तो मैंने कर दिया यहाँ पर, बट उसको और एक लाइन में सिंप्लीफाई करके दिखाया। तो 3.1 में बेसिक इस तरह से क्वेश्चंस है, थोड़ा सा लॉजिक लगाना है और फॉर्मूले लगाना है और इंटीग्रेट करना है। तो अब आगे क्या है वो देखते हैं।
जैसे कि मैंने बताया आपको कि 3.2a ये सब्सटीट्यूशन मेथड से सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करना है? सब्सटीट्यूशन मेथड से। तो इसके साथ साथ 3.2b और c भी सब्सटीट्यूशन मेथड पे ही है, बट हर एक में ना क्वेश्चन के टाइप अलग अलग है। अब जैसे कि मैं ये 3.2a यहाँ बुक में देख रहा हूँ तो यहाँ पर लगभग क्वेश्चन नंबर वन में 22 क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर टू के अंदर 17 क्वेश्चन है, नहीं 25 और 17, 42 क्वेश्चन है। 3.2a के अंदर 42 क्वेश्चन है। तो हम लोग क्या करते हैं, 42 क्वेश्चन करने से अच्छा मैं जितने कुछ चार या पांच क्वेश्चन बताता हूँ इस एक्सरसाइज में से, वो कर लो तो पूरा एक्सरसाइज आपका रिवाइज हो जाएगा। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। 3.2a substitution method, ये पहला क्वेश्चन दिया है। यहाँ पर देखो आई नहीं लिखा तो आप इसको आई कंसिडर कर लो। अब कैसे सॉल्व करना, मैं सिर्फ चार या पांच क्वेश्चन बताने वाला हूँ, पूरा एक्सरसाइज कवर हो जाएगा, सॉल्व करके बताऊंगा वो भी। यहाँ पर सब्सटीट्यूट करना है, इसको इंटीग्रेशन सॉल्व करने के लिए ऐसा कुछ सब्सटीट्यूट करो कि ये ईजी हो जाए। तो सबसे पहले हमें एक ऐसी चीज चेक करनी पड़ेगी कि कौन सा फंक्शन ऐसा है जिसका डेरिवेटिव वहीं ऊपर नीचे आगे पीछे कहीं तो पड़ा हुआ है। जैसे कि यहाँ पर देखोगे ये log x, log x का डेरिवेटिव, आप बोलोगे कि इंटीग्रेशन करा रहे हो कि डेरिवेटिव। देखो बेटा ये दोनों मिली जुली सरकार है, डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन एक दूसरे के बिना नहीं काम चलेगा। यहाँ पर हमें ये देखना है कि किसका डेरिवेटिव प्रेजेंट है, भले इंटीग्रेशन कर रहे हो। तो देखो log x का डेरिवेटिव क्या होता है, वन अपॉन एक्स। ये log x है और अपॉन में x है, यानी वन अपॉन एक्स है यहाँ पर। इसको हम देख सकते हैं कि log x का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स होता है। तो क्या करेंगे, जिसका डेरिवेटिव प्रेजेंट है उसको ही आप सब्सटीट्यूट कर सकते हो। जैसे log x को हम क्या लेते हैं, t substitute करते हैं, या थीटा ले सकते हो, जो टेक्स्ट बुक में दिया है वो यूज कर रहा हूं मैं t। तो फिर क्या करना है, इसको डिफ्रेंशिएट करना है। log x का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स और फिर dx with respect to x कर रहे हैं और t का dt कर देने का, ऐसे डायरेक्ट, या तो ऐसे कर सकते हो। देखो log x is equal to t, differentiating with respect to x, तो t का डेरिवेटिव हो जाएगा dt upon dx और log x का वन अपॉन एक्स। फिर नेक्स्ट स्टेप में ऐसा आएगा one upon x dx यहाँ पर आया तो इंटू डी एक्स और dt ऐसा। बट इतना सब करने मत जाओ, सिंपल करो। log x का वन अपॉन एक्स होता है विथ और फिर dx दे देने का यहाँ पर, और t का dt। हम्म, ये ऐसे करना है, जो बता रहा हूँ ऐसे करो, सिंपल तरीका सब बता रहा हूँ। ओके नेक्स्ट, ये डिलीट कर देता हूँ। चलो क्या है देखो, अभी इतना हर बार करना है, जब भी सब्सटीट्यूशन सब्सटीट्यूशन करना रहे तो इतना करना होता है। फिर से आप लिखते हैं रिक्वायर्ड इंटीग्रल is, ऐसे लिख के करोगे इंटीग्रेशन कॉट, ध्यान से देखना कॉट लॉग एक्स को क्या किया हमने टी कॉट टी, और जो वन अपॉन एक्स और डी एक्स था, वन अपॉन एक्स और डी एक्स ये जो था वो डी टी हो गया, अपॉन एक्स और डी एक्स हटके डी टी आ गया, हो गया। मतलब अब आपको क्या करना है कि इंटीग्रेशन ऑफ कॉट टी करना है, यहाँ पर कर लेते इंटीग्रेशन ऑफ कॉट टी, तो क्या आ जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ कॉट टी, याद किया था आपने, I is equal to, देखो इंटीग्रेशन ऑफ टेन और कॉट, लॉग साइन एक्स होता है, लॉग साइन टी, ओके, ये इंटीग्रेशन ऑफ कॉट होता है, ये याद करके रखना है आपको, और एक प्लस सी आ जाएगा। ओके, कैसे अगर नहीं याद है तो देखो ये कॉट क्या होता है, कॉट एक्स क्या होता है, cos x upon sine x, इस तरह से होता है। इसका इंटीग्रेशन लेना विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, मतलब इसका इंटीग्रेशन लेना। और एक फॉर्मूला मैंने बताया ना कि नीचे वाले का डेरिवेटिव अगर ऊपर प्रेजेंट हो, साइन एक्स का डेरिवेटिव देखो कॉस एक्स ऊपर बैठा है, तो इसका इंटीग्रेशन आता है लॉग साइन एक्स। इस तरीके से हम लोग इसको डिराइव भी करते हैं। ओके, बट इतना ये डिराइव बार बार करते बैठोगे क्या? बिल्कुल नहीं, डायरेक्ट इसको सॉल्व करो, डायरेक्ट सॉल्व करो, ठीक है। तो यहाँ पर ये आ चुका है, तो हो गया क्या आंसर, या और कुछ करना पड़ेगा? यस, और कुछ करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा चलो देखते हैं, बताता हूँ। देखो एक्चुअल में क्वेश्चन में टी नहीं था, बट आंसर में टी आया है। टी क्यों आया? क्योंकि हमने लॉग एक्स को टी रखा था, तो बाद में रीसब्स्टिट्यूट भी करो आंसर में। So I is equal to log sine, log के बाद हमेशा मॉड दिया करो, ब्रैकेट दोगे तो भी चलेगा। साइन टी क्या था, टी लॉग एक्स था, so use log x here, sine of log x और plus c. So this is your answer. इस तरह से सब्सटीट्यूशन मेथड यूज करना है। ओके, तो इस तरह से करना है। अभी ये क्वेश्चन नंबर वन हो गया, चलो टू, मैं ऐसे बोला ना चार पांच क्वेश्चन कराता हूँ आपको। अब देखो यहाँ पर ई रेस टू एक्स और वन प्लस एक्स है, अपॉन में cos x into e raise to x d x है। सब्सटीट्यूशन मेथड में लगाने वाला हूँ, कैसे करूँ? देखो यहाँ पर x into e raise to x का डेरिवेटिव करोगे ना तो ये ऊपर वाला आ जाएगा। ये कॉस के एंगल में कॉम्प्लिकेटेड चीज है, इसको उठा लो, इसको पुट करो, put x into e raise to x is equal to t, differentiate करो तो u into we है, तो क्या आ जाएगा x into derivative of e raise to x यही आ गया, plus e raise to x into derivative of x यानी वन आ गया। चलो अच्छा ये डी एक्स भी देना पड़ेगा, डी एक्स भी देना पड़ेगा यहाँ पर, हम्म डी एक्स फिर is equal to d t. अब देखिए हमने क्या आया, ये देखो अब यहाँ से तो ये तो आया नहीं, ई रेस टू एक्स एक ही चाहिए था, दो दो आया, कॉमन ले लो ना भाई, e raise to x common, तो ये क्या हो गया एक्स प्लस वन, तो उसको वन प्लस एक्स लिखते हैं क्योंकि यहाँ पर वन प्लस एक्स है ना, आगे पीछे लिख रहा हूँ, जो रिक्वायरमेंट होता है वो लाने की कोशिश करने का, ये आ गया। अब सब्सटीट्यूट करो, यहाँ ऐसे भी लिख सकते हो, याद रखो ये लाइन बता देता हूँ हर क्वेश्चन में, रिक्वायर्ड इंटीग्रल is, ये हर बार मैं नहीं लिखूंगा बट आपको लिखना चाहिए, जब भी सब्सटीट्यूशन करते हो उसके बाद वापस से वो इंटीग्रेशन लाने के लिए आप क्या करते हो, क्वेश्चन लाने के लिए इस तरह से लिखते हैं। अब देखो डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, कॉस, ये ब्रैकेट वाले को हमने क्या लिया है, cos x into e raise to x को टी, कॉस टी, और जो न्यूमरेटर है e raise to x one plus x d x, वो क्या e raise to x one plus x d x या डी टी, तो यहाँ वन देके इस डी टी को साइड में रख देते हैं, ये पूरा का पूरा क्या हो गया डी टी, और यहाँ कुछ नहीं बचा तो वन। अब देखो यहाँ पर इसको सिंप्लीफाई करोगे तो वन अपॉन कॉस क्या होता है सेक, वन अपॉन कॉस क्या होता है, सेक टी डी टी। अब सेक टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, तो देखो ये भी मैंने बताया था log of sec x plus tan x, इस तरह से फॉर्मूले में आपको लेके जाता हूँ मैं। देखो मैंने जो फॉर्मूले की लिस्ट दी है ना उसको याद रखो। देखो ये बताया था मैंने सेक एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, log of sec x plus tan x, ठीक। ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। ओके, सेक एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, log sec x plus tan x, तो बिल्कुल यही फॉर्मूला यूज करके कर लेते हैं हम लोग। तो अब जो अभी फॉर्मूला मैंने दिखाया उस फॉर्मूले को यूज करो, इसका इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा, लॉग मॉड दे सकते हो सेक एक्स, यहाँ टी है तो टी लिखो, प्लस टेन टी और साथ में सी लिख दो, ये हो गया। बट टी क्या था एक्चुअल में, t was x into e raise to x, तो वो भी लिखना पड़ेगा, log sec x into e raise to x plus tan x into e raise to x, इस तरह से प्लस सी, तो ये क्या आ गया आई। तो देखो बड़ा आसान होता है, कितना सिंपल है, देखो इतने स्टेप्स में ही हो गया। अगर हम सब्सटीट्यूशन कर रहे हैं तो थोड़ा सा सब्सटीट्यूशन, फिर फॉर्मूला आता है, सिर्फ आपको इंटीग्रेशन का बेसिक फॉर्मूला याद होना चाहिए जो मैंने पहले ही चार्ट आपको दिया हुआ है। तो ये सारे फॉर्मूले याद है तो आप कर लोगे। और कुछ क्वेश्चन करते हैं बच्चों, देखो पहले एक्सरसाइज में मैंने बताया 42 क्वेश्चन है, अलग अलग टाइप के क्वेश्चन बता रहा हूँ सब्सटीट्यूट करने के, आपको आ जाएगा। ट्रिगो वाले कुछ क्वेश्चन किए, एक्सपोनेंशियल वाले करते। अब यहाँ पर देखो इसको I is equal to ले लेता हूँ, कैसे इंटीग्रेट किया जाए, कैसे किया जाए तो आ जाए, कैंसिल हो सकता है क्या, नहीं। इसको अगर मैं टी मानता हूँ तो उसका डेरिवेटिव ऊपर है क्या, एक काम करते हैं ऐसे क्वेश्चन में हम कुछ अरेंजमेंट करते हैं, जैसे कि नीचे e raise to x minus one है तो ऊपर भी मैं क्या करता हूँ ई रेस टू एक्स है ना, यहाँ प्लस वन है तो मैं माइनस वन लाने की कोशिश करता हूँ। जब माइनस वन किया तो एडजस्टमेंट के लिए प्लस वन किया, माइनस वन प्लस वन कट के वही आ जाएगा। तो थोड़ा सा मैं सिंप्लीफिकेशन कर रहा हूँ बेटा, तो ये क्या आ जाएगा I e raise to x minus one और ये प्लस वन वन टू हो गया upon e raise to x minus one. इसका फायदा क्या होगा, डी एक्स और इंटीग्रेशन लिखते जाओ हमेशा, I is equal to, देखो ये स्प्लिट कर दो, e raise to x minus one उसके नीचे e raise to x minus one और फिर प्लस टू के डिनोमिनेटर में e raise to x minus one. अब यहाँ पर इंटीग्रेशन दिया है, डी एक्स को यहाँ दे दो और ये इंटीग्रेशन स्प्लिट होके दोनों में चला गया डी एक्स। होगा क्या, ये दोनों सेम सेम क्वांटिटी कैंसिल हो जाएगा, I is equal to integration one और डी एक्स आ जाएगा। और यहाँ पर एक मिनट, ये प्लस आ जाएगा और ये टू बाहर आ गया। अब क्या रह गया देखो e raise to x minus one, one upon e raise to x minus one. अब इसमें भी थोड़ा टेंशन, कैसे सॉल्व करें, तो देखो सब्सटीट्यूशन मेथड यूज किया हमने, नहीं, हमने एडजस्टमेंट यूज किया। हमने क्या किया, डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर को सेम करने की कोशिश की, कैंसिल करके थोड़ा सा ऊपर से जो ई रेस टू एक्स था वो कट गया, ऊपर जो e raise to x plus one था वो गायब हो गया, उसके बदले ये वन इंटू इंटीग्रेशन आ गया। ये आ गया तो इसका इंटीग्रेशन तो निकाल सकते इजीली, लेकिन इसको क्या करें, इसको करने के लिए हम क्या करते हैं, देखो इसका इंटीग्रेशन हम डायरेक्ट वन का क्या करेंगे, एक्स कर देंगे, एक्स आ जाएगा, फिर एक कांस्टेंट बाहर आएगा। इस तरह से हम कर सकते हैं, I is equal to इसका इंटीग्रेशन वन का एक्स, फिर एक कांस्टेंट सी सी वन बाहर आया। चलो तो यहाँ पर क्या करते हैं, कुछ एडजस्टमेंट करते हैं। देखो यहाँ पर मैंने एक कांस्टेंट सी वन इसका बाहर ले लिया। देखा जाए तो दोनों दो इंटीग्रेशन है, दोनों को एक साथ करना चाहिए, बट इसको बार बार लिखने से अच्छा उसका इंटीग्रेशन निकाल दो और एक कांस्टेंट यहाँ से बाहर आया सी वन कर दो। अब क्या करेंगे, देखो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, एडजस्टमेंट करता हूँ, e raise to x common लेता हूँ। अब बोलोगे e raise to x common, e raise to x इसमें तो है बट यहाँ तो था नहीं, तो यहाँ था नहीं तो वहाँ पर e raise to minus x हो जाएगा। तो जब ई रेस टू एक्स अंदर जाएगा, e raise to x into e raise to minus x, तो e raise to zero one आ जाएगा। ये मैंने e raise to x common लिया, ऊपर वन है। क्यों कर रहे हो ऐसा? सिंप्लीफाई करने के लिए। आंसर आएगा, अब भी आएगा, देखो ध्यान से। तो ये एक्स है प्लस टू इंटीग्रेशन, ये ई रेस टू एक्स यहाँ गया तो क्या हो जाएगा, one upon e raise to x, तो e raise to minus x upon one minus e raise to minus x d x. अब हम लोग क्या करते हैं, सब्सटीट्यूशन मेथड यूज करते हैं। सब्सटीट्यूशन मेथड इसके बाद कैसे किया जाए, देखो देखो ये जो डिनोमिनेटर है उसको पुट करते हैं, put one minus e raise to minus x is equal to t, इसको हमने टी ले लिया, इसका डेरिवेटिव क्या जाएगा, वन का derivative zero minus e raise to minus x का डेरिवेटिव वही आएगा, फिर माइनस एक्स का derivative minus one, minus minus plus हो गया, और d x is equal to d t. अब ये जो आई है वो चेंज हो जाएगा, यहाँ पर एक कांस्टेंट सी वन है वो लिखते जाओ। सो यहाँ पर हम लिखेंगे I is equal to x पहले आया हुआ है, इसको रहने दो, टू टाइम्स इंटीग्रेशन, जो डिनोमिनेटर है उसको हमने क्या किया था, टी, ओके, और ऊपर e raise to minus x और डी एक्स है, e raise to minus x d x, ये प्लस है हटा दो, e raise to x minus d x d t, ये डी टी को साइड में लिखो, ऊपर कुछ नहीं तो वन कर दिया। So I is equal to, अच्छा यहाँ पर एक कांस्टेंट सी वन पहले से आ रहा है, x plus two one upon t, देखो लॉग टी का डेरिवेटिव वन अपॉन टी होता है, तो वन अपॉन टी का क्या हो जाएगा, लॉग टी, और यहाँ पर इस इंटीग्रेशन का एक कांस्टेंट आएगा, नया कांस्टेंट समझो सी टू, और ये सी वन और सी टू मिलके एक नया कांस्टेंट सी कर देते हैं। कांस्टेंट कितना भी हो बाद में एक ही कांस्टेंट लगाना चाहिए। So I is equal to x plus two times log, अभी जो टी था किसकी वैल्यू थी टी, और सब्स्टिट्यूट करो one minus e raise to minus x ये और प्लस सी, ये आ गया आपका आंसर। थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन था, पहले हमने उसको एडजस्टमेंट किया, न्यूमरेटर को हटाया, सिंप्लीफाई किया, बाद में यहाँ e raise to x common लिया, जिससे क्या हो गया कि वो ऊपर गए, तो फिर सब्सटीट्यूशन मेथड हम यूज कर पाए यहाँ पर। तो जरूरी नहीं कि जबरदस्ती सब्सटीट्यूशन ही करना, और कोई तरीके से आता है तो वो भी कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पर एक क्वेश्चन है ट्रिगो वाला, मतलब मैंने पूरे एक्सरसाइज के 42 क्वेश्चन में से पांच क्वेश्चन लिए हैं और इसका रिवीजन हम कर रहे हैं, पूरा हो जाएगा। देखो I is equal to ये दिया हुआ, कैसे इंटीग्रेट करें, तो मैं क्या बोलता हूँ कि यहाँ पर देखो two sine x cos x है और ये three cos square x plus four sine square x है, तो अगर इन दोनों का डेरिवेटिव लेंगे ना तो यही आएगा, two sine x cos x ही आने वाला है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको टी सब्सटीट्यूट करता हूँ, टी किसको, पूरे डिनोमिनेटर को।
T is equal to three cos square x plus four sine square x, इस तरह से। तो इसको टी किया, अभी इसको डिफ्रेंशिएट करोगे ना डी टी, इसका डेरिवेटिव डी टी, इसका क्या आ जाएगा थ्री यहाँ पर है, कॉस स्क्वायर एक्स का डेरिवेटिव देखो एक्स रेस टू एन का डेरिवेटिव क्या होता है, ये एन आगे आ जाता है, फिर x raise to n minus one, वो तरीका, इसको एक्स समझो, कॉस स्क्वायर का टू आगे आ गया, फिर कॉस एक्स, फिर कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन एक्स, फिर यहाँ फोर है देखो साइन स्क्वायर का ऐसे ही होगा, टू आगे आ गया, फिर साइन एक्स, साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस एक्स। सिंप्लीफाई करोगे तो क्या होगा देखो ये माइनस आ गया तो माइनस थ्री, देखो टू टाइम्स यहाँ पर क्या आ जाएगा देखो एक मिनट, हाँ चलो इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं एक मिनट। देखो यहाँ पर थ्री टू ज़ा six sine x cos x, देखना ध्यान से, और ये जो माइनस था वो यहाँ आ गया, फोर टू ज़ा एट साइन एक्स कॉस एक्स। अब यहाँ देखा जाए तो दोनों सेम है, एट में से सिक्स गया तो two times sine x cos x. अच्छा यहाँ डी एक्स भी लगाना पड़ेगा, यहाँ डेरिवेटिव ले रहे हैं ना, डी एक्स भी लगाना पड़ेगा पूरे का, इस तरह से, ठीक है। पूरे का हमने क्या किया, डी एक्स लगा दिया पूरे के लिए, तो ये आ गया, ये डी टी आ गया। अभी तक हम सब्सटीट्यूशन की तैयारी कर रहे थे। अब जो आई है क्वेश्चन में आई, उसको रीसब्स्टिट्यूट करो, यहाँ लिखोगे रिक्वायर्ड इंटीग्रल इज, जो डिनोमिनेटर था उस पूरे को हमने टी कंसिडर किया था, जो न्यूमरेटर है two sine x cos x d x, two sine x cos x d x, वो तो डी टी आया है, तो उसको मैं यहाँ डी टी लिखता हूँ, यहाँ कुछ नहीं तो वन लिखता हूँ। अब वन अपॉन टी का इंटीग्रेशन क्या आएगा, लॉग ऑफ टी और प्लस एक कांस्टेंट सी। याद रखो जब भी ये इंटीग्रेशन साइन और डी टी जाएगा तो एक सी छोड़ के जाएगा, इसको हटाया तो सी आ गया लॉग। अब टी क्या था देखो टी, यहाँ पर ये टी है three cos square x plus four sine square x, three cos square x plus four sine square x, resubstitute कर दिया प्लस सी, और ये आ गया आपका इंटीग्रेशन, ये आ गया आपका आंसर। कितना आसान है देखो, प्रैक्टिस जरूरी है, प्रैक्टिस होगा तो आपको ये सारी चीजें बहुत आसान लगेगी, बहुत इंटरेस्टिंग है। डेरिवेटिव सीखने के बाद ये आपको बहुत आसान लगेगा। अब एक अगला क्वेश्चन लेते हैं, यहाँ पर ये है देखो sine x plus two cos x upon three sine x plus four cos x. यहाँ पर ये जो थ्री पॉइंट टू ए का है एक्सरसाइज थ्री पॉइंट टू ए जो मैं आपको करा रहा हूँ, अभी तक जो मैं बता रहा था सब्सटीट्यूशन मेथड है, उसके अंदर आपने एक एडजस्टमेंट देखा e raise to x minus वाला वन वाला क्वेश्चन, वैसे ही ये एक टाइप का क्वेश्चन है। यहाँ पर थ्री पॉइंट टू ए में एक टाइप दिया हुआ है, ऐसे टाइप में अगर नीचे भी साइन कॉस है ऊपर भी साइन कॉस है, दोनों इस तरह से है, तो हम क्या करते हैं जो न्यूमरेटर है उसको कन्वर्ट करते हैं। Numerator is a into denominator plus b into derivative of denominator. ये एक तरीका है, ये याद रखना। ये एक अलग टाइप का क्वेश्चन है जो थ्री पॉइंट टू में ए में आया हुआ है। ये टाइप क्या है, अगर ऊपर साइन कॉस है नीचे भी साइन कॉस है, या कोई एक साइन है ऊपर और नीचे साइन कॉस है, या ऊपर कॉस है, ऐसे टाइप का क्वेश्चन हुआ ना, तो देखो इसका डेरिवेटिव करोगे ना थ्री साइन एक्स का, थ्री कॉस एक्स और फोर कॉस एक्स का माइनस फोर साइन एक्स। तो यहाँ पर ये इसके साथ कोएफिशिएंट मैच नहीं हो रहा है, इसको टी रख के डी टी ऊपर नहीं आ रहा है। तो जैसे पिछला क्वेश्चन किया डिनोमिनेटर को टी रख दिया तो ऊपर डायरेक्ट उसका डेरिवेटिव था, वैसा इधर नहीं है। तो ये इस टाइप का क्वेश्चन है, ये जो टाइप का क्वेश्चन है उसको इस तरीके से सॉल्व करते हैं, ये याद रखना है। यहाँ पर 3.2 ए का ये लास्ट क्वेश्चन बता रहा हूँ, एक ऐसे टाइप का क्वेश्चन है। अगर ये आया तो आप न्यूमरेटर को बदलोगे, न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर के फॉर्म में बदलोगे। डी आर मतलब डॉक्टर नहीं है, डिनोमिनेटर है, एन आर मतलब न्यूमरेटर है। बेटा ये जो ऊपर वाला होता है ना उसको न्यूमरेटर बोलते हैं, नीचे वाले को डिनोमिनेटर बोलते हैं। ऊपर वाले को अंश बोलते हैं, नीचे वाले को हर बोलते हैं, मराठी में छेद बोलते हैं, ठीक है। तो चलो अभी हिंदी मराठी नहीं सिखा रहा हूँ मैं, इतना याद रखो जो बता रहा हूँ मैं, ठीक है। तो अभी कैसे करना है, तो यहाँ पर हम जो ये काफ़ी लंबा चौड़ा सोल्यूशन होने वाला है, एकदम ध्यान से देखो। जो ये न्यूमरेटर है उसको ले लेंगे sine x plus two cos x, ये न्यूमरेटर है, इसको मैं बदलने वाला हूँ। कैसे, ए ए इंटू डिनोमिनेटर मतलब ये a into three sine x plus four cos x है ना, डी डी आर मतलब ये नीचे वाला, एन आर मतलब न्यूमरेटर ऊपर वाला, plus b into derivative of denominator, derivative of denominator मतलब जो नीचे वाला है ये three sine x plus four cos x, इसका डेरिवेटिव। तो मैं क्या कर रहा हूँ, जो न्यूमरेटर को बदल दे रहा हूँ डिनोमिनेटर के रूप में, तो ये तो ऐसे ही रह जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करो three into a sine x plus four into a cos x, ये आ गया। अब ये बी बाहर रखो, इसका डेरिवेटिव लो पहले, थ्री साइन एक्स का derivative cos x, four cos x का डेरिवेटिव माइनस साइन एक्स, तो ये माइनस और प्लस माइनस हो गया। अब सिंप्लीफाई करो, देखो थोड़ा सा, ये थ्री ए साइन एक्स है, यहाँ पर देखो ये b minus four b sine x है, तो साइन एक्स को एक साथ लाओ तो three a minus four b और साइन एक्स कॉमन आ गया यहाँ से और यहाँ से। कॉस एक्स को लेके आओ तो देखो यहाँ पर फोर ए कॉस एक्स है और यहाँ पर थ्री बी कॉस एक्स है, दोनों प्लस है, four a plus three b cos x ऐसे आ गया। इसका फायदा क्या होगा देखो मैं आपको बताता हूँ, sine x plus two cos x, यहाँ पर ए और बी निकालना, ये एक तरीका है, ये तरीका सीख लो, ऐसा क्वेश्चन आए तो ऐसे कर देना, ओके। तो यहाँ साइन एक्स के पहले कुछ नहीं है तो वन है, कॉस एक्स के पहले टू है, तो साइन एक्स का कोएफिशिएंट क्या है देखो यहाँ पर three a minus four b, यहाँ साइन एक्स के साथ क्या है वन, यहाँ कॉस एक्स के साथ क्या है four a plus three b, यहाँ कॉस एक्स के साथ टू है। कंपेयर करो three a minus four b is equal to one है और यहाँ पर क्या है four a plus three b, four a plus three b is equal to, ये इसके जगह पर क्या है टू है। तो ये दो इक्वेशन आ गए, दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके हम ए और बी निकालेंगे। बाद में ये जो तरीका था numerator plus b, a into numerator plus b into, वहाँ ए और बी की वैल्यू रख के इसको सॉल्व कर लेंगे इजीली। कैसे होगा, इसको सॉल्व कर सकते हो, देखो इसको सिंप्लीफाई करने के लिए आपने टेंथ में तरीका सीखा है कि दोनों को एक बार प्लस कर दो, फिर एक बार माइनस कर दो, फिर दो इक्वेशन आएगा उसको ऐड कर दो, तो उतना सब करते नहीं जाएंगे, डायरेक्ट करेंगे। ओके, यहाँ बीच में फोर है ना, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करो तो क्या आ जाएगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, सब में थ्री से करो तो नाइन ए माइनस थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व बी और थ्री, थ्री से मल्टीप्लाई किए, इसको फोर से कर दो, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन ए, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व बी, फोर टू ज़ा एट। जो इक्वेशन नंबर वन है ना इसको समझो, हाँ ये इक्वेशन नंबर टू है, वन टू इसको दे दो, वन और टू इक्वेशन इसको दे दिया। अभी दोनों जो इक्वेशंस हैं इसको हम सॉल्व करते हैं, सिंप्लीफाई। तो दोनों को अगर मैं ऐड करता हूँ, एडिंग इक्वेशन वन एंड टू, दोनों को ऐड करते हैं तो क्या आ जाएगा, नाइन ए और sixteen A twenty five A minus twelve B plus twelve B cancel, और थ्री और एट क्या हो जाएगा, इलेवन। सो यहाँ से ए क्या मिल गया, इलेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव। और इसको अगर यहाँ पर रखते हैं, देखो three into eleven upon twenty five, तो बी निकाल दो, minus four B equal to one. So thirty three upon twenty five, one यहाँ है तो minus one is equal to four B. Cross multiply करो तो इसको थर्टी थ्री माइनस ट्वेंटी फाइव कितना हो जाएगा, eight, eight upon twenty five, eight upon twenty five. और ये जो फोर, एक मिनट हाँ, थर्टी थ्री माइनस हाँ ट्वेंटी फाइव और थर्टी थ्री माइनस एट अपॉन ट्वेंटी फाइव ये आ गया, और is equal to four B, ये फोर यहाँ पर आया तो into four is equal to B, इस फोर से इसको कैंसिल किया तो टू, सो क्या आ गया, B is equal to two upon twenty five आ गया। तो इस तरह से हम लोगों ने ए और बी निकाल दिया। काफ़ी लंबा चौड़ा सॉल्यूशन जा रहा है, डरो मत। हमारा मेन मकसद क्या था, जो न्यूमरेटर है उसको इस फॉर्म में लाना। इस फॉर्म में लाने के बाद हम जो ए और बी अननोन वैल्यूज है, ए और बी जो अननोन वैल्यूज है उसकी वैल्यू निकालना, ए और बी। अब क्या करेंगे देखो, अब इसको चेंज कर देंगे, जो न्यूमरेटर है इसको चेंज करो, जो मेन क्वेश्चन है देखो, हाँ जो मेन क्वेश्चन है उसको चेंज करने बता रहा हूँ। क्या कर रहा हूँ देखो, नाउ जो मेन क्वेश्चन है उसको चेंज करने सिखा रहा हूँ। I is equal to, जो क्वेश्चन था आई, जो sine x plus two cos x है ना, ये बदल जाएगा। ये क्या आ जाएगा, ए इंटू ए मतलब क्या था, eleven upon twenty five into फिर ये three sine x plus four cos x, numerator change हो गया। फिर b into b into derivative, अच्छा बी की वैल्यू भी तो हमें पता है, तो बी की वैल्यू रख दो। बी की वैल्यू क्या है, टू अपॉन ट्वेंटी फाइव, ओके। और derivative of this, derivative of three sine x plus four cos x. और अभी न्यूमरेटर हो गया, डिनोमिनेटर क्या था देखो, three sine x थोड़ा लंबा चौड़ा सोल्यूशन जा रहा है, डर मत जाना तुम लोग। और ये यहाँ पर अभी इंटीग्रेशन करना और यहाँ पर साइड में dx आएगा। ये एक मिनट है, जगह नहीं है इसलिए dx लिख देते हैं। अब चलो इसको बड़ा करता हूँ मैं। चलो इतना हो गया बच्चों, अभी देखते जाओ। अब इसको इंटीग्रेट कैसे करेंगे, देखो अब ये मतलब मैंने अभी तक क्या किया कि क्वेश्चन को ही मॉडिफाई कर दिया, और ये एक तरीका है 3.2a में लास्ट में ऐसे कुछ क्वेश्चन है जिसको ऐसे करना है। अब मैं स्प्लिट करता हूँ बच्चों, देखो I is equal to ये जो पहला इंटीग्रेशन था इसमें 11/25 बाहर लेता हूँ, और ये क्या आ गया three sine x plus four cos x upon क्या है यही है three sine x plus four cos x, और इसका जो डी एक्स था वो इसके पास लेके आ गया। फिर आगे प्लस है, इंटीग्रेशन आगे लेके जाता हूँ, यहाँ टू अपॉन ट्वेंटी फाइव मैंने ले लिया बाहर, ओके, और इंटीग्रेशन यहाँ पर आ गया, तो ये क्या ऊपर है derivative of three sine x plus four cos x, okay, और अपॉन ये जो डिनोमिनेटर वही आ गया three sine x plus four cos x, और यहाँ पर डी एक्स, ये जो डी एक्स था ये दोनों को दे दिया मैंने। अब देखो अब यहाँ पर i is equal to eleven upon twenty five है, और ये क्या हो गया कट गया, तो ये वन आ गया, ये कट गया तो क्या आ गया, ये पूरा का पूरा सेम है, देखो same one into d x, integration integration one into d x, तो वन का इंटीग्रेशन क्या होता है एक्स, चलो डायरेक्ट कर दिए। यहाँ पर टू अपॉन ट्वेंटी फाइव है, ये जो डिनोमिनेटर है उसका डेरिवेटिव ऊपर प्रेजेंट है, देखो three sine x plus four cos x, इसका डेरिवेटिव ऊपर बैठा हुआ है। तो ये आपने सीखा था कि अगर कोई नीचे एक फंक्शन है उसका डेरिवेटिव न्यूमरेटर में हो तो इसका इंटीग्रेशन क्या होता है लॉग ऑफ डिनोमिनेटर, है ना, three sine x plus four cos x, और यहाँ पर क्या आ गया प्लस एक कांस्टेंट। तो देखो ये हो गया, आंसर निकालने में तकलीफ नहीं हुई। अगर हम लोग इसको इस फॉर्मेट में ला देते हैं, कौन सा फॉर्मेट, ये वाला, न्यूमरेटर को अगर ला देते a into denominator plus b into derivative of denominator, ऐसा फॉर्मेट में हम लाते हैं ए और बी की वैल्यू निकाल के, तो हमें क्या करना होता है सिर्फ इसको स्प्लिट करना है, डिनोमिनेटर को एक बार इसके नीचे लिखना है, एक बार इसके नीचे लिखना है। जैसे ही पहले वाले के नीचे लिखोगे दोनों सेम सेम है, कट जाएगा, क्योंकि ये ए इंटू डिनोमिनेटर था तो जो ए वैल्यू है वो मिल गया हमें, और ये वन आएगा, हर बार वन आएगा, एक्स ही आएगा। और दूसरा जो आएगा यहाँ जो डिनोमिनेटर है उसका derivative d by d x ही ऊपर आ रहा है, तो ये हर बार क्या होगा लॉग डिनोमिनेटर आएगा, हर बार सेम ही आएगा। तो ये तरीका है, इसमें मेहनत कहाँ पड़ रही है बच्चों को कि यहाँ पर जो न्यूमरेटर को हम इस फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हैं, यहाँ ए और बी की वैल्यू निकाल रहे हैं, टेंथ स्टैंडर्ड में किया था वैसे, और वापस से उसको रिप्लेस करें, यहाँ मेहनत है। बट इसके बाद तो सिर्फ डिनोमिनेटर को दोनों साइड में स्प्लिट करके आंसर निकाल देना है। तो ये जो है 3.2a के अंदर इस टाइप के क्वेश्चन है, याद रखना है।
अब जैसे कि आप जानते हो कि ये जो चैप्टर काफ़ी बड़ा है, 3.1 हो गया, 3.1 के पहले के बेसिक कंसेप्ट फॉर्मूले मैंने सिखा दिए। 3.2 जो सब्सटीट्यूशन मेथड है तो सीधे सब्सटीट्यूट करने जैसा क्वेश्चन नहीं आएगा, तो यहाँ पर अलग अलग वेराइटी के क्वेश्चन हैं। मैंने लगभग 3.2 के 42 क्वेश्चन में से 5 क्वेश्चन बताए, वो अगर करते हो तो पूरा एक्सरसाइज रिवाइज हो जाता है। अब चलो 3.2 बी में जाते हैं, जहां पर कुछ फॉर्मूलेज अप्लाई करने हैं, उन फॉर्मूले को याद भी करना है, वो भी बताता हूँ। 3.1 और 2, 3.2a हो चुका है। 3.2b के लिए आपको कुछ स्पेशल इंटीग्रल फॉर्मूले याद रखने पड़ेंगे। अभी जो मैं बताने जा रहा हूँ, वैसे तो आपको पहले ही मैंने बताया कि 3.2 में पूरा पूरा सब्सटीट्यूशन मेथड है, बट सब्सटीट्यूशन मेथड में भी अलग अलग टाइप के सम आएंगे। तो 3.2b जो हम यहाँ पर देखने वाले हैं, इसके अंदर क्या है कि इस टाइप के कुछ क्वेश्चन है, जैसे कि integration of one upon x square plus a square, इस प्लस की जगह माइनस हो सकता है, ये ए स्क्वायर पहले और एक्स स्क्वायर बाद में हो सकता है, या तो हो सकता है कि वन अपॉन रूट में चीज़ें आए, root a square minus x square, या आगे पीछे हो जाए प्लस माइनस, या तो one upon x root x square में से। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो फॉर्मूले है मैं बताने जा रहा हूँ, इसको सिर्फ याद रखो, उसका ट्रिक है। सिर्फ ये तीन टाइप के फॉर्मूले तीन कलर में आपको दिख रहे हैं, तो उसका जो ट्रिक है उस ट्रिक से याद रखो। होगा क्या, अगर आपको ये फॉर्मूले याद होते हैं तो 3.2 बी के मैक्सिमम क्वेश्चन आप सॉल्व कर लोगे। इतना ही नहीं, ये जो फॉर्मूले आगे चल के 3.2 सी, एक्सरसाइज 3.3 और 3.4 के अंदर भी जो अलग अलग टाइप के क्वेश्चन हैं, पार्शियल फ्रैक्शन वाले हैं या इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स हैं, उसको करने के बाद भी जो बीच में जैसे कि आप सम सॉल्व कर रहे हो तो आधे सम सॉल्यूशन के बाद वापस से यही फॉर्मूले के टाइप के क्वेश्चन बन जाते हैं और ये यूजफुल होंगे वहां पर। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पर इसका फॉर्मूला क्या होगा, one upon integration of one upon x square plus a square, तो इसका फॉर्मूला होगा one upon a tan inverse x by a, और हमेशा प्लस सी साथ में आएगा, याद रखना। One upon x square minus a square, इसका फॉर्मूला तो यहां पर क्या करोगे, वन अपॉन टू ए और लॉग आ जाएगा। यहां देखो ये जो x माइनस ए है, x पहले a बाद में है, तो यहां पर मॉड देना है x माइनस ए, जैसे यहाँ x square minus a square है ना, तो माइनस है तो x माइनस ए ऊपर दे दो, डिनोमिनेटर में x प्लस ए और यहाँ पर प्लस सी आ जाएगा। ठीक इसी तरह से तीसरा फॉर्मूला, यहाँ पर दोनों में डिफरेंस क्या है, x square minus a square है, x वेरिएबल पहले है, कांस्टेंट बाद में। अगर माइनस में ए स्क्वायर पहले आ जाए, एक्स स्क्वायर बाद में रहे, तो क्या करना है, बिल्कुल यही फॉर्मूला, यही फॉर्मूला, बस यहाँ पर ध्यान रखना है कि x square minus a square होता है तो x माइनस ए ऊपर लेते हैं, a square minus x square है तो ए माइनस एक्स नीचे लेते हैं यहाँ पर डिनोमिनेटर में, तो ऊपर क्या आएगा, यही प्लस में आएगा। ये एक डिफरेंस है जिसको आपको याद रखना है। यहाँ पर मैंने क्या बताया, तीन फॉर्मूले जो एक जैसे थे, प्लस माइनस का डिफरेंस था, उसके फॉर्मूले मैंने बताए, इसको याद रखना है। ओके, अगर ये याद रखते हैं तो इंटीग्रेशन बहुत आसान हो जाएगा आपको। करना क्या होगा, आपको जो भी क्वेश्चन दिया है उसको इस फॉर्मेट में लेके आओ, किसी एक फॉर्मेट में, ये आने के बाद आप उसका डायरेक्ट इंटीग्रेशन का फॉर्मूला लगा दो, हो गया ना। अगर समझो कि यही चीज़ें रूट में है, जैसे यहाँ पर रूट नहीं थे ये तीनों में, बट समझो इन तीनों में अब रूट आ जाए तो अब क्या करना, जैसे कि यहाँ पर है one upon root a square minus x square, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये सीधा सीधा होता है sine inverse x by a और प्लस सी। ओके, ये सीधा सीधा यही फॉर्मूला है, sine inverse x by a plus c. अगर समझो यहाँ पर one upon root x square plus a square है और यही चीज यहाँ है बट माइनस है, तो दोनों का इंटीग्रेशन का फॉर्मूला सेम होता है, कंपेयर करके याद करो। ये होता है लॉग और यहाँ पर होगा x plus, यहाँ भी होगा देखो लॉग x plus, फिर यहाँ पर क्या है, ये जो है root x square plus a square, इसको एज it is उठा के रख दो, x square plus a square और वन और प्लस सी, बस हो गया। कितना आसान है देखो, अगर वन अपॉन रूट आता है तो उल्टा ऊपर वाले से भी ये आसान था। अगर समझो ये है तो वही है लॉग एक्स प्लस, यहाँ प्लस है यहाँ भी प्लस ही रहेगा, इसको उठा के यहाँ रख दो, root x square minus a square और प्लस सी, हो गया। अब एक अलग टाइप का सेवेंथ है, इसको अगर करना है तो क्या करना पड़ेगा, अलग क्या है, one upon root x square minus a square, तो यहाँ भी था यहाँ भी है। अगर ये एक्स नहीं होता एक्स्ट्रा एक्स तो ये फॉर्मूला लगता, ये एक्स्ट्रा एक्स आने की वजह से हम क्या करेंगे, one upon a sec inverse और x by a plus c, ये एक्स्ट्रा है, इसको याद रखो। तो अभी जो मैंने आपको फॉर्मूले दिए हैं, ये फॉर्मूले अगर आप याद कर लेते हैं, ओके, यहाँ से मैं स्क्रीनशॉट के लिए आपको दे देता हूँ, तो ये स्क्रीनशॉट ले लो आप चाहिए तो। अगर आप इतने फॉर्मूले याद करते हैं बेटा तो आपको 3.2 बी तो आ जाएगा अच्छे से, इसके साथ ही 3.2 सी, 3.3, 3.4 के भी मैक्सिमम क्वेश्चन में ये फॉर्मूले यूज होने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने जो फॉर्मूले आपको दिए वो <clears throat> पहले बिना स्क्वायर रूट वाले, फिर स्क्वायर रूट वाले, और एक एक्स्ट्रा था जिसमें स्क्वायर रूट के साथ एक्स था। ये सात फॉर्मूले याद करो बस, आप इंटीग्रेशन में एकदम एक्सपर्ट हो जाओगे। आगे देखते हैं, चलो जो 3.2 बी है उसके लिए जो मैंने अभी आपको फॉर्मूले बताए, उन फॉर्मूले के बेसिस पर अगर कोई क्वेश्चन आते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो कैसे सॉल्व करना वो मैं बताने जा रहा हूँ। देखो अगर मैं आपको बताऊं, हमारे पास जो टेक्स्ट बुक है यहाँ पर, इसमें 3.2 बी के अंदर टोटल 29 क्वेश्चन है बेटा टेक्स्ट बुक के अंदर। तो क्या 29 क्वेश्चन किया जाए? बिल्कुल नहीं, मैं आपको तीन या चार क्वेश्चन बताता हूँ, तीन ही क्वेश्चन बताता हूँ। चलो उतने क्वेश्चन करते हो तो आपको 3.2 बी पूरा रिवाइज हो जाएगा। ये हमारा One Shot Lecture चालू है, पूरा का पूरा चैप्टर हमने अलग से पढ़ा के रखा है, बहुत सारे वीडियो, 20 वीडियो है।
लेकिन एक ही लेक्चर में मैं आपको रिवीजन करना चाहता हूँ, तो पूरा 3.2 बी जो है हम तीन क्वेश्चन के अंदर कोशिश करेंगे कवर करने का। अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है, इसको देख के ही हम पहचान जाते हैं कि one upon x square plus a square type हो सकता है। ये वन अपॉन है, ये एक्स स्क्वायर बना सकते हैं और इसको ए स्क्वायर बना सकते हैं, बट ये एक्स स्क्वायर में फोर है और इधर ए स्क्वायर तो है नहीं, तो करो करो हो जाएगा। कैसे करेंगे इसको सिंप्लीफाई करते, ये जो आई पहले लिख दो इसको, यहाँ पर जो क्वेश्चन है इसको हम क्या करते, पहले तो आई लिख देते, आई, ओके समझो first question. So I is equal to, okay इस तरह से ये जो वन अपॉन फोर बाहर ले लो, ये क्या हो जाएगा वन अपॉन ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ से फोर बाहर लिया तो इलेवन अपॉन फोर, यहाँ फोर था नहीं तो बाहर कैसे लिया, तो जब भी ऐसा होता है जिसके अंदर कोई टॉपिक कोई टर्म नहीं है उसको कॉमन लेंगे तो उसी से डिवाइड करने का। फोर एक्स स्क्वायर का फोर बाहर आया, इलेवन में फोर नहीं था तो डिवाइड बाई फोर किया, और यहाँ पर डी एक्स, डी एक्स लिखना मत भूलना, इंटीग्रेशन के साथ डी एक्स आता ही आता है, उसका शेडो होता है वो। अभी I is equal to, ध्यान से देखो, one upon four, one upon इसको तो ये एक्स स्क्वायर है ऑलरेडी, प्लस ये जो इलेवन अपॉन फोर है इसको रूट इलेवन अपॉन टू का स्क्वायर कर सकते हो। ध्यान से देखो, root eleven square eleven, two का स्क्वायर क्या होता है फोर, वही आ जाएगा। अब ये फॉर्मूला बन गया, ये एक्स स्क्वायर है यार, हाँ, one upon x square plus a square. अभी मैंने जो आपको फॉर्मूलेज बताए थे one upon x square plus a square क्या होता है, देखो one upon a tan inverse x by a, समझ में आ रहा है, one upon a tan inverse x by a. तो इसके लिए अब मैं फॉर्मूला यूज करता हूँ, देखो यहाँ पर फॉर्मूला यूज करता हूँ, ये तो साइड में रखो इसको। इसका फॉर्मूला क्या था, देखो ये एक्स स्क्वायर है और ये ए स्क्वायर है, ए की value root eleven by two है। फॉर्मूला क्या था वन अपॉन ए, फिर से देख लो क्या था formula, one upon a tan inverse x by a. तो यहाँ क्या आ जाएगा वन अपॉन ए मतलब root eleven by two, okay ये ये one upon a tan inverse x by a, x यानी ये है, बाई ए मतलब रूट इलेवन अपॉन टू और प्लस सी आएगा। जैसे ही आप फॉर्मूला अप्लाई करते हो इंटीग्रेशन का सिंबल और डीएक्स हट जाएंगे, उसकी जगह पे प्लस सी आ जाएगा और ये आ गया आपका फाइनल आंसर। यहाँ टू से फोर को कैंसिल करो, ये हो गया I is equal to one into one one, two into root eleven, ये आ गया इस तरह से। टेन इनवर्स है यहाँ पर, ये टू ऊपर गया तो two x upon root eleven हो गया, आपस में ये इस तरह से हो गया प्लस सी, और ये जो है आपका फाइनल आंसर इस क्वेश्चन के लिए आ गया। आपने देखा कितनी आसानी से आया। अगर आपको कोई एक क्वेश्चन है उसका फॉर्मेट पता चल गया कि ये one upon x square plus a square है, तो उसको उस फॉर्मेट में सिर्फ कन्वर्ट करो और फॉर्मूला अप्लाई कर दो। अब ये जो फॉर्मूला अप्लाई किया यहाँ पर साइड में आप लिखोगे तो बहुत अच्छी बात होगी कि integration one upon x square plus a square d x is equal to one upon a tan inverse x by a plus c. इस तरह से जो फॉर्मूला अप्लाई करते हो उसको लिख देने की कोशिश करना, जिससे क्या होता है आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। अभी मैथ्स का जो सेशन हुआ है आपने देखा कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आउट ऑफ मार्क लाने वालों की छोटी छोटी मिस्टेक में मार्क मार्क्स कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक क्वेश्चन हो गया। इसी तरह से हो सकता है यहाँ पर माइनस आ जाए, हो सकता है इलेवन पहले हो, फोर एक्स स्क्वायर बाद में हो, तो यहाँ पर आपके सामने तीन फॉर्मूले उसके लिए। माइनस आ जाएगा तो ये फॉर्मूला यूज करना, अगर x बाद में रहे और ए स्क्वायर पहले रहे तो ये फॉर्मूला यूज करना, तो कोई डरने की जरूरत नहीं है। इसी तरह से अगर समझो यहाँ रूट आ जाए तो, तो भी वैसे ही करो, एडजस्टमेंट करो, रूट आ गया तो रूट वाले ये तीन फॉर्मूले यूज करना, समझ रहे हो ना, तरीका वही है। मतलब आपको क्या करना है कि कोई क्वेश्चन का सोल्यूशन रट्टा नहीं मारना है, तरीका सीखो कि किया कैसे जाता है, और ये फॉर्मूले याद रखो, फिर इतने सात फॉर्मूले के हिसाब से कोई भी क्वेश्चन आए तो आप कर लोगे। चलो अगला देखते हैं। दूसरा जो सम अभी करेंगे 3.2 बी के बेस पर। देखो मैंने जो फॉर्मूले बताए बहुत फॉर्मूले को याद रखो। अब आप बोलोगे सर ये तो साइन कॉस आ गया, इसको क्या करें, बिल्कुल ये वही फॉर्मूले के रूप में आने वाला है। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ देखो, यहाँ पर ये साइन टू एक्स है, साइन टू एक्स मतलब two into sine x cos x, उसका फॉर्मूला। यहाँ पर साइन रेस टू फोर है, साइन स्क्वायर प्लस वन है। अगर मैं इस साइन स्क्वायर एक्स की जगह पर, अगर इस साइन स्क्वायर एक्स की जगह पर टी रख देता हूँ तो उसका derivative sine two x two x ऊपर प्रेजेंट है। कैसे देखो, और ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगा और ये पूरा डी टी हो जाएगा। देखो मैं बताना चाहता हूँ यहाँ पर कि अगर मैं पुट करता हूँ साइन स्क्वायर एक्स जो है हमारा उसको टी कंसिडर करते, तो साइन स्क्वायर एक्स इसका डेरिवेटिव करो, टू आ गया आया two into sine x, sine x का अगेन डेरिवेटिव कॉस एक्स, और फिर इसके बाद हम लिखते हैं डी एक्स और टी का डेरिवेटिव क्या आता है डी टी, इस तरह से। अब यहाँ पर देखो ये साइन टू एक्स मतलब क्या, अच्छा इसको अगर सॉल्व करोगे तो क्या आएगा साइन टू एक्स और फिर डी एक्स और डी टी आएगा। इसका मतलब ये जो साइन टू एक्स और डी एक्स है वो हो गया यहाँ पर डी टी, और ये जो साइन स्क्वायर है वो हो जाएगा टी। तो कैसे करेंगे देखो इसको चेंज करते हैं, I is equal to, देखो यहाँ पर अपॉन है थ्री, देखो ये साइन रेस टू फोर मतलब क्या, साइन स्क्वायर का square, sine raise to four आप ऐसे लिख सकते हो, साइन स्क्वायर एक्स का स्क्वायर मतलब साइन रेस टू फोर। अभी साइन स्क्वायर एक्स को टी किया है, साइन स्क्वायर एक्स क्या है टी, टी का स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा टी स्क्वायर, फिर minus four times sine square x उसको टी कंसिडर किया है, फिर प्लस वन, ऊपर देखो क्या है साइन टू एक्स और डी एक्स, देखो sine two x d x क्या है डी टी, तो डी टी को साइड में ले लो, यहाँ कुछ नहीं बचा तो वन। समझे। अब जो पूरा का पूरा क्वेश्चन था वो कितना सिंपल हो गया देखो इस तरीके से। बट ये जो क्वेश्चन हुआ है ये भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसको सॉल्व करने के लिए जो भी अभी मैंने तरीका बताया था वो तरीका फॉलो करना पड़ेगा, इसको उस फॉर्मेट में लाना पड़ेगा। जैसे ये टी स्क्वायर को अकेला करना चाहिए, थ्री को बाहर ले लो, वन अपॉन थ्री, वन अपॉन ये हो गया टी स्क्वायर, ये हो जाएगा फोर अपॉन थ्री टी, क्योंकि यहाँ पर थ्री यहाँ था, इनके पास था नहीं, तो इनको थ्री से डिवाइड कर दोगे इस तरह से। अब क्या करोगे देखो यहाँ पर कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाने के लिए कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड यूज करना है। जो टी है, टी का कोएफिशिएंट क्या है, माइनस फोर बाई थ्री, इसको ना हाफ से मल्टीप्लाई करके स्क्वायर करना थर्ड टर्म निकालने के लिए, रफ में कर सकते हो। जैसे ये टी का जो कोएफिशिएंट होता है ना उसको आधा करके स्क्वायर करना, इससे क्या होगा देखो टू टू ज़ा फोर, तो कितना है माइनस टू बाई थ्री, और उसका स्क्वायर किया था माइनस का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर फोर अपॉन नाइन, तो फोर अपॉन नाइन हमारा थर्ड टर्म है। इसको कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड करना चाहते हो तो <clears throat> तो देखो मैं क्या करता हूँ, I is equal to one by three integration one upon, ये देखो ये t square minus four by three t था और यहाँ पे प्लस वन बाई थ्री था, तो मैं क्या करता हूँ ये जो फोर बाई नाइन है बच्चों इसको यहाँ पर प्लस कर देता हूँ और यही फोर बाई नाइन को यहाँ पर माइनस कर देता हूँ। इससे फ़ायदा क्या होगा कि हमें ये डी टी यहाँ लिख दिया कि एक एक जो कंप्लीट जो स्क्वायर वाला होता है ये a square minus two a b plus b square उस टाइप का मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखो इसको सिंप्लीफाई करते जाओ, बाद में फॉर्मूला बन जाएगा। वन अपॉन ये क्या है देखो पहला टर्म टी फिर माइनस, ये क्या है टू अपॉन थ्री का होल स्क्वायर है, तो देखो first term minus last term the whole square, समझ में आया। इसको एक्सपांड करोगे a minus b the whole square फॉर्मूले से तो यही आएगा। अच्छा इसको सॉल्व करोगे तो nine into one nine minus three four ज़ा ट्वेल्व, तो क्या देखो रफ में कर दो nine minus twelve, three nine ज़ा ट्वेंटी सेवन। देखो ये मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई किया, इसको एलसीएम मेथड से भी कर सकते हो। चलो मैं बताता हूँ कैसे। Nine into one nine minus three four ज़ा twelve, nine minus twelve upon twenty seven minus three upon twenty seven, तो थ्री नाइन था तो माइनस वन अपॉन नाइन आया। इसी चीज़ को मैं एलसीएम से करके बताता हूँ। देखो यहाँ पर थ्री और नाइन का एलसीएम नाइन, थ्री में किसका मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन आएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो उस थ्री का मल्टीप्लाई वन में करने का, थ्री वन ज़ा थ्री माइनस फोर का डिनोमिनेटर नाइन, नाइन में किसका मल्टीप्लाई करोगे नाइन आएगा वन का, उस वन का मल्टीप्लाई फोर में करने का, वन इंटू फोर फोर, तो थ्री माइनस फोर क्या आ जाएगा माइनस वन अपॉन नाइन। देखो आएगा वही, बट ये क्या बाद में कैंसिल करना पड़ता है, एलसीएम से किए तो कैंसिल करना नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर one by three minus four by nine किया तो क्या आ रहा है माइनस वन बाई नाइन, तो ये जो प्लस था ये प्लस हट जाएगा, यहाँ पर माइनस आ जाएगा और माइनस आके वन बाई नाइन इस तरह से हो गया डी टी। अब एक स्टेप और कर लेते इसको, I is equal to one by three integration one upon t minus two by three the whole square minus जो वन बाई नाइन है ये वन बाई थ्री हो गया द होल स्क्वायर, और ये क्या हो गया डी टी। अब देखो ये फॉर्मूला बन गया। कौन सा फॉर्मूला बना आपको यकीन भी नहीं होगा कि हमने जो अभी फॉर्मूले मैंने आपको बताए थे, देखो इसमें से one upon x square minus a square second वाला फॉर्मूला बन गया। क्या था वो, one upon two a log x minus a upon x plus a, यानी वन अपॉन ये जो ए है उसका टू टाइम्स करना है, फिर लॉग करके ये जो एक्स माइनस ए है ऊपर उसके नीचे और फिर नीचे जो है एक्स प्लस ए करना है। अब ये फॉर्मूला यहाँ पर अप्लाई करते हैं हम लोग, जो अभी आपने देखा पीछे फॉर्मूला, तो क्या आ जाएगा देखो I is equal to one by three.
ये ऐसे ही रहेगा। <clears throat> क्या किया था, one upon two a, one upon two into a क्या है देखो वन बाई थ्री है, फिर लॉग मॉड करो, फिर अगर ये x माइनस ए है तो ऊपर x माइनस ए लेते हैं और नीचे x प्लस ए, तो ये x समझो दिस माइनस दिस, तो ये क्या है t minus two by three minus one by three, okay, और यही चीज़ नीचे प्लस में लेना है, t minus two by three plus ये प्लस वन बाई थ्री और प्लस क्या आ जाएगा c। बस आपको देखो यहाँ पर dt हट गया, t हट गया, अब सिंप्लीफाई कर दो, फॉर्मूला आपने लगा दिया, इंटीग्रेशन हो गया, खाली सिंप्लीफाई कर दो। थ्री से ये थ्री कैंसिल हो गया, I is equal to one into one, one upon two into one two log. अब यहाँ पर देखो ये t है minus minus two minus one minus three, minus three upon three तो माइनस वन। यहाँ पर करोगे t minus minus two plus one तो t minus one by three आ जाएगा, है ना, माइनस वन अपॉन थ्री और प्लस क्या आ गया ये c। देन इसको देखो ये अपॉन में आया, इसको और सिंप्लीफाई कर लो, वन अपॉन टू लॉग, देखना ध्यान से, इसका cross multiply three into t three t minus one upon में थ्री आएगा, वो थ्री जाके ऊपर मल्टीप्लाई हो गया दोनों में, तो ये हो जाएगा three t minus three into one three plus c. अब ये हमारा आंसर आ गया, लेकिन देखो यहाँ पर क्वेश्चन में आंसर में टी आया है, क्वेश्चन में टी था क्या कहीं पे? नहीं था, तो टी क्या था साइन स्क्वायर एक्स, तो रिप्लेस करना पड़ेगा जो भी टी है ना, I is equal to one by two log, जहां पर भी टी है वहां पर क्या करना पड़ेगा साइन स्क्वायर एक्स जिसको रिप्लेस किया था वो कर दो, three sine square x minus one और प्लस सी। इस तरीके से हमको करना है। अब लास्ट में ये आई है, क्वेश्चन में ये आई दिया होगा तो ठीक है, नहीं दिया होगा तो क्या करोगे, दिस इज इक्वल टू इसका आंसर करके लिखना। तो यहाँ पर अभी दो क्वेश्चन मैंने बता दिया, अभी तीसरा तो बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, अलग टाइप का है जो आपको आना चाहिए। यहाँ पर आई के लिए मैं इसको इंटीग्रेशन लेता हूँ और dx करता हूँ, ठीक है, ये दोनों होना बहुत जरूरी है, याद रखो। और जब फॉर्मूला अप्लाई करते हो तो ये दोनों को हटा देना है। अब यहाँ पर एक अलग टाइप का क्वेश्चन है, one upon three minus two sine x plus five cos x. यहाँ पर ऐसा कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा क्या? नहीं बन रहा है। तो यहाँ एक टेक्निक है, क्या करना है कि जब भी इस तरह से होगा तो tan x बाई टू को हम लेंगे t, समझ में आया। इसके बाद क्या होगा, यहाँ पर x बाई टू की बात करेंगे, x बाई टू यहाँ रह गया, tan वहां गया तो tan इनवर्स t हो गया, और ये अपॉन टू था वहां जाके मल्टीप्लाई हो गया, x की वैल्यू ऐसे आ गई। dx अगर निकालना होगा, dx is equal to two और tan इनवर्स t का डेरिवेटिव क्या होता है one upon one plus t square, तो ये हो जाएगा one upon one plus t square और dt।
तो कभी भी आपको टेन एक्स बाई टू जब लेते हो ना तो इसमें डी एक्स ही आएगा। अगर मैं समझो साइन एक्स की बात करता हूँ तो साइन एक्स क्या आएगा, साइन एक्स का फॉर्मूला होता है two times tan x upon one plus, एक मिनट, साइन टू एक्स का फॉर्मूला होता है ये, साइन एक्स है तो two times tan x by two, फिर one plus tan square x by two, ये फॉर्मूला होता है। टेन एक्स बाई टू को अगर टी लेते तो ये हो जाएगा two t upon one plus t square. Okay, ये क्या आया साइन एक्स। और इसी तरह से जो टेन का फॉर्मूला कॉस एक्स के लिए होता है, कॉस टू एक्स के लिए, वहां से <clears throat> यहाँ से एक मिनट, कॉस एक्स के लिए अगर मैं करना चाहूँ कॉस एक्स, तो यहाँ पर ये होगा one minus t square upon one plus t square. क्या बता क्या रहा हूँ मैं, ये सब क्या हो रहा है आपको बताना चाहता हूँ कि यह अलग टाइप का क्वेश्चन आ गया। ऐसे टाइप के क्वेश्चन जिसमें साइन और एक्स कॉस होते हैं, साइन कॉस होगा, ओके, तो उसको अगर इंटीग्रेट करना है तो कुछ तरीका है। हमेशा क्या करो, पुट करो टेन एक्स बाई टू को टी, और वहां से जो डी एक्स ये मिल जाएगा, और वहां से जो sine x sine two x का फॉर्मूला होता है two tan theta sine two theta equal to two tan theta upon one plus tan square theta. Cos two theta का फॉर्मूला होता है one minus tan square theta upon one plus tan square theta. तो यहाँ ये टेन एक्स बाई टू लिया, ये डी एक्स हो गया, ये साइन एक्स हो गया और ये कॉस एक्स हो गया। तो ये तो मैंने बताया उसका फॉर्मूला है, उससे आया है, तो वो सब लिखने की जरूरत नहीं है। आप अगर याद करके रखते हो ये चीज़, तीन चीज़ याद करके रखो। टेन एक्स बाई टू को टी लेना है, डी एक्स ये लेना है, साइन एक्स ये लेना है, कॉस एक्स ये लेना है, बस ये याद रखना है और उसको यहाँ पर लिख डालना है। चलो मैं इस चीज़ को यहाँ लिखा हूँ, ये आप यहाँ लिख दोगे। तो ये एक टाइप का क्वेश्चन है थ्री पॉइंट टू बी में कि अगर वन अपॉन है इस तरह से साइन एक्स कॉस एक्स है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं बन रहा है, कोई फॉर्मूला का रूप नहीं आ रहा है, तो आप ऐसे कर लो। होगा क्या वो, और ये हमेशा फिक्स तरीका है। ऐसे क्वेश्चन में टेन एक्स बाई टू को ही टी लेना है, sine x by two cos x by two नहीं लेना है। अब यहाँ पर टेन तो है ही नहीं क्वेश्चन में, साइन एक्स कॉस एक्स है, तो तुम टेन एक्स बाई टू को क्यों लेते हैं भाई? ये तरीका है, साइन एक्स हो, कॉस एक्स हो, टेन एक्स हो, तो अगर यहाँ टू एक्स होता है ना, sine two x cos two x, तो अब हम ऐसे लेते हैं टेन, अगर sine x sine two x या कॉस टू एक्स होता तो अब हम ऐसे लेते हैं tan two x is equal to t. तो ये जो अपॉन टू आ रहा है ना, टेन, एक मिनट, टू एक्स नहीं, ऐसे लेते हैं tan x is equal to t. अगर समझो कि यहाँ पर टू एक्स होता, sine two x cos two x, तो मैं लेता tan x is equal to t. यहाँ जो एक्स बाई टू है उसके बदले सिर्फ एक्स लेता, अपॉन टू नहीं आता अगर यहाँ two x cos two x होता तो, समझ गए। तो ये तरीका है, फिक्स तरीका है, जब भी साइन कॉस टेन ये सब रहे, एक मिनट, ये देखो साइन कॉस इस तरह से रहे तो ये इस तरह से लेना, ये फिक्स है, इसको रट्टा मार लो, याद कर लो कि जब भी ऐसे टाइप का क्वेश्चन आएगा साइन एक्स और कॉस एक्स को यहाँ से रिप्लेस करना है। ओके, ये हर क्वेश्चन में। हम्म। थ्री पॉइंट टू बी में जो सेकेंड टाइप है उसमें ऐसे करना है। So I is equal to, चलो फटाफट रिप्लेस करो। देखो वन इंटू डी एक्स क्या था, डी एक्स क्या था, two upon one plus t square, two upon one plus t square और फिर डी टी, ये डी एक्स है upon three minus two sine x क्या है देखो ये two t upon one plus t square, फिर फाइव टाइम्स कॉस एक्स क्या है देखो cos x one minus t square upon one plus t square, और यहाँ जो डी टी आना चाहिए इधर आया देखो ये क्या है देखो two upon one plus t square ये एक साथ है अपॉन ये देखो ये वन प्लस टी स्क्वायर दोनों का बेस है, सबको एक साथ लोगे तो सबका बेस एक ही हो गया one plus t square, but इसके साथ नहीं है, क्रॉस मल्टीप्लाई करो one plus t square into three, three into one three plus three t square, फिर ये माइनस टू को अंदर जाने दो, minus two into minus two t minus four t, five अंदर जाने दो plus five into one five minus five t square, तो ये डिनोमिनेटर आ गया और ये डी टी को हम यहाँ लिख देते। अब होगा क्या देखो ये जो वन प्लस टी स्क्वायर है वन प्लस टी स्क्वायर से कैंसिल हो गया दोनों का डिनोमिनेटर। ओके, इस तरह से आप हर बार करोगे। ऊपर क्या आया टू अपॉन, इसको सॉल्व करो, थ्री और फाइव क्या आया eight, minus four t, three t square और माइनस फाइव टी स्क्वायर क्या आया माइनस टू टी स्क्वायर, और यहाँ पर क्या हो गया डी टी। देखो मैंने क्या किया, एक क्वाड्रेटिक फॉर्म में ला दिया। क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन में क्वाड्रेटिक था नहीं, साइन एक्स और कॉस एक्स था, तो ये तरीका मैंने अपनाया, इसको याद करके रखो। टेन एक्स बाई टू को टी रखना है, फिर d x sine x cos x की ये फिक्स वैल्यू होगी, इसको सब्सटीट्यूट करना, सिंप्लीफाई करना। अब जो हमने फॉर्मूले सीखे थे अभी one upon x square minus a square वगैरह, वो फॉर्मूले अप्लाई करोगे तो आपको इजीली सॉल्यूशन मिल जाएगा। और लास्ट में टी की जगह पर टेन एक्स बाई टू रख देना बच्चों। चलो देखो क्या करते हैं अभी फटाफट। देखो यहाँ पर सब में से टू अगर कॉमन लेते हैं, टू, ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा एक ही स्टेप में, तो ऊपर वन आ गया, यहाँ से टू कॉमन आया था तो एट का फोर हो जाएगा, माइनस फोर का टू हो जाएगा और माइनस ये हो गया टी स्क्वायर। कैसे किया मैंने, यहाँ से टू कॉमन लेके टू को कैंसिल कर दिया। अब इसको कैसे सिंप्लीफाई करना है, यहाँ पर देखो ये वन अपॉन फोर है, यहाँ से ना माइनस लेते कॉमन और इसको ऐसे करते t square minus two t का प्लस टू टी, इस तरह से मैंने क्या किया, दोनों में से माइनस कॉमन लिया। अब कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड, टी के साथ क्या है टू, तो टू का हाफ करके स्क्वायर करो तो क्या आता है वन का स्क्वायर वन, तो यहाँ पर प्लस वन माइनस वन करना पड़ेगा। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, ये दो देखो ये फोर है, यहाँ पर माइनस एक minute, t square plus two t, यहाँ पर मैंने क्या बताया, कंप्लीट स्क्वायर करने के लिए प्लस वन की जरूरत है, तो मैं प्लस वन करता हूँ और यहीं पर माइनस वन कर देता हूँ। होगा क्या देखो, I is equal to integration one upon, यहाँ पर माइनस इसकी बात करते हैं, ये t square plus two t plus one क्या हो जाएगा, t plus one the whole square, और ये माइनस माइनस प्लस वन आ जाएगा बाहर, प्लस वन, और ये पहले फोर है, फोर प्लस वन फाइव हो जाएगा, ये इस तरह से। ओके, ये जो माइनस वन था ये माइनस अंदर जाएगा, पहले तो ये कंप्लीट स्क्वायर हो गया, माइनस इसका minus minus plus one, plus one four में प्लस किया तो फाइव, और ये वन अपॉन फाइव माइनस ये हो गया, इसको स्क्वायर रूट फॉर्म में लिखो फाइव को, तो ये ऐसे हो गया, और यहाँ पर डी टी है, हो गया क्या, one upon a square minus x square. क्या फॉर्मूला था याद आ रहा है, one upon a square minus x square का फॉर्मूला क्या था, देखो मैंने यहाँ पर आपको फॉर्मूला बताया था, one upon a square minus x square formula क्या था, वन अपॉन टू ए, फिर लॉग, फिर यहाँ ए माइनस एक्स है ना, तो नीचे ए माइनस एक्स आएगा और ऊपर ए प्लस एक्स। आवाज आ रही है ना? हाँ आवाज आ रही है। हम्म। चलो करते हैं इसको अभी। देखो बहुत आसान है, थोड़ा स्टेप ज्यादा लग रहे हैं लेकिन कोई बात नहीं। वन अपॉन टू ए, ए कितना है रूट फाइव, तो one upon two root five log, ये जो ए माइनस एक्स नीचे आ जाएगा अब यहाँ पर टी प्लस वन, फिर ए प्लस एक्स ऊपर आ जाएगा इस तरह से, plus c, I is equal to, अब इसको सिंप्लीफाई कर देते, देखो जरा one upon two root five ये तो आ ही गया, लॉग टी, देखो टी की वैल्यू रख दो ना डायरेक्ट, क्या था टी की वैल्यू, यहां से देखो टेन एक्स बाई टू है ना, पहले लिया था ये तो मालूम ही है, तो जहां भी टी है उसको टेन एक्स बाई टू पहले ही लिख देते, टेन एक्स बाई टू, या तो बाद में रखो, यहाँ नीचे माइनस है ना, एक मिनट एक काम करते, टी की जगह टेन एक्स बाई टू रखना, root five plus one plus t मतलब टेन एक्स बाई टू, ये हो गया। ये है रूट फाइव माइनस अंदर गया तो माइनस प्लस माइनस वन और माइनस टी मतलब minus ten x by two और प्लस सी, ये हो गया हमारा इंटीग्रेशन का आंसर। यानी लास्ट में आप सब्सटीट्यूट करोगे, जहां भी टी है उधर टेन एक्स बाई टू रखना। यहां पर इंटीग्रेशन और dt को हटा दिया, क्यों? क्योंकि इसका फॉर्मूला जब अप्लाई करोगे इंटीग्रेशन का तो इंटीग्रेशन और dt हट जाएगा, लेकिन जब भी ये हटेगा तो एक सी छोड़ के जाएगा, प्लस सी, समझ जाना, ठीक है। तो ये यहाँ पर हो चुका है बच्चों। देखो ये जो क्वेश्चन था बहुत इंपॉर्टेंट था, 3.2 बी के अंदर इस टाइप के क्वेश्चंस आपको करने हैं। बहुत सारे क्वेश्चन अगर आप देखते हैं 3.2 बी के अंदर टेक्स्ट बुक के अंदर, तो लगभग 9 क्वेश्चन दिए, क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर 9 क्वेश्चन है, सब के सब इसी टाइप के। अगर ये क्वेश्चन आप तैयार कर रहे हो तो 3.2 बी का आपको 9 क्वेश्चन तैयार होता है। चलो अब आगे का कंसेप्ट देखते हैं। अब आगे 3.2 सी के लिए आपको इस टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे जो मैं यहाँ पर दे रहा हूँ आपको। किस टाइप के क्वेश्चन है देखो, 3.2 C integration of the form, integrals of the form P x plus Q, ऊपर इस टाइप का है, एक्स का वेरिएबल है देखो, और नीचे क्वाड्रेटिक इक्वेशन है अपॉन के नीचे, और इसका इंटीग्रेशन करना है। या तो सेम वे से पी एक्स प्लस क्यू है, नीचे क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और ये स्क्वायर रूट में है, तो ये दो टाइप है, दोनों सिमिलर ही है। ऐसे क्वेश्चन आए तो आपको टाइप पहचानना है। देखो इंटीग्रेशन के अंदर अलग अलग टाइप के क्वेश्चन है, तो आपको वो टाइप पहचानना है और उसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो अब इसके ऊपर जो एक्सरसाइज 3.2 हम बात करेंगे, 3.2 सी है, उसके अंदर अप्रोक्स 9 क्वेश्चन है, 1 टू 9। तो वो 9 क्वेश्चन में ये दो टाइप का ही क्वेश्चन है। अगर ये दो टाइप के क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेते हो तो आपको आ जाएगा। करना क्या है देखो, यहाँ पर है ना, हम क्या करते हैं, जो न्यूमरेटर है, जो न्यूमरेटर है इसको a into, ये जो डिनोमिनेटर है इसका derivative, a into derivative of denominator plus b में कन्वर्ट करते हैं। न्यूमरेटर को आपको कन्वर्ट करना है इस तरीके से, समझ में आ रहा है? देखो बहुत आसान तरीका है, कैसे करेंगे देखो यहाँ पर कि पी एक्स प्लस क्यू, ये जो पी एक्स प्लस क्यू है इसको मैं क्या करूँगा, इस तरह से कन्वर्ट कर दूंगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा पता है, अगर मैं इसको कन्वर्ट कर देता हूँ आई इस तरह से। अब कन्वर्ट करने के लिए पिछले अभी देखा तो थ्री पॉइंट ए टू ए में मैंने बताया था कैसे करना है, मैं अभी सम भी बताऊंगा। चलो पी एक्स प्लस क्यू को हटा देता हूँ न्यूमरेटर को, और उसकी जगह पर आ जाएगा a into derivative of this, derivative of denominator मतलब ये a x square plus b x plus c आ गया, ठीक है, प्लस बी यानी कोई तो एक नंबर आया बी, और अपॉन में क्या है, ये जो डिनोमिनेटर है वही आ गया a x square plus b x plus c. तो होगा क्या, यहाँ पर डी एक्स से समझो, तो होगा क्या, ये इतना करने के बाद पहले तो ये कन्वर्ट करोगे, ए और बी की वैल्यू निकालना पड़ेगा। यहाँ पर है ना numerator is equal to a into derivative denominator plus b, ये करके कंपेयर करके ए और बी की वैल्यू निकालोगे, ए और बी ये नंबर में रहेगा। उसके बाद ये आप न्यूमरेटर को हटा दोगे, ये न्यूमरेटर को उसकी जगह पर ये लिख दोगे जो आपने कंपेयर किया था। अब क्या करना है, आपको स्प्लिट करना है। ये जो डिनोमिनेटर है एक बार इसके नीचे लिखोगे इंटीग्रेशन के साथ derivative of this a x square plus b x plus c इस तरह से, अपॉन ये जो डिनोमिनेटर था वो a x square plus b x plus c, और यहाँ पर जो डी एक्स इसके साथ आ जाएगा, फिर प्लस इंटीग्रेशन ये बी, बी के नीचे वापस से ये लिखोगे a x square plus b x plus c इस तरह से, और ये डी एक्स।
तो इस तरह से होगा। ये टाइप है, ऐसा क्वेश्चन आया, ऐसा क्वेश्चन आया तो ये न्यूमरेटर वाला तरीका लगाना है, न्यूमरेटर को बदल देना है इस फॉर्म में। इसका फायदा क्या होगा, दो इंटीग्रल मिल जाएंगे। ये हो जाएगा I one, जैसे आई में एक I one plus I two, और जैसे कि हम ले सकते हैं I one और प्लस I to, इस तरह से दो आ गए I is equal to. दोनों को आप अलग अलग तरीके से सॉल्व कर सकते हो। जैसे कि ये ये काफ़ी सिंपल हो जाएगा। देखो यहाँ पर एक तरीका आपने सीखा था कि इंटीग्रेशन ऑफ एनी फंक्शन, जो फंक्शन डिनोमिनेटर में है और उसका डेरिवेटिव ऊपर बैठा हुआ है, तो इसका इंटीग्रेशन हम क्या करते हैं, लॉग ऑफ एफ एक्स। याद आ रहा है, याद आ रहा है कैसे करते हैं, इस तरह से। अगर कोई फंक्शन डिनोमिनेटर में है उसका डेरिवेटिव न्यूमरेटर में है तो हम उसका इंटीग्रेशन कैसे लेते हैं, जो डिनोमिनेटर में है उसका लॉग कर देते हैं। तो ये वो तरीका यहाँ लग जाएगा। पहला जो I one है यहाँ पर क्या आ जाएगा, ये जो ए नंबर बाहर आ जाएगा, यहाँ पर जो लॉग आ जाएगा, लॉग ऑफ डिनोमिनेटर, ये जो भी है ना इसका लॉग आ जाएगा। तो ये पहला इंटीग्रेशन सॉल्व हो गया, ये जो पहला इंटीग्रेशन था ये सॉल्व हो गया सीधा, क्योंकि जो डिनोमिनेटर जो फंक्शन है उसका डेरिवेटिव ऊपर बैठा हुआ है, ये जो है इसका डेरिवेटिव यहाँ बैठा है। जब भी कोई फंक्शन का डेरिवेटिव ऊपर रहे तो उसका इंटीग्रेशन काफ़ी आसान होता है, लॉग ऑफ डिनोमिनेटर होता है। तो इसका डेरिवेटिव ऊपर बैठा हुआ है तो इसका इंटीग्रेशन क्या आएगा, लॉग ऑफ this denominator हो गया। अच्छा, जब इसकी बात करेंगे ये कैसे किया जाए, तो बी नंबर है कांस्टेंट, ये बाहर आ जाएगा, one upon a x square plus b x plus c, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन आया। अभी पीछे हम लोग जो कर रहे थे मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पर आ, ये वाला देखो, ये ये जो था इस टाइप से जो इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना के, या तो समझो यहाँ पर ये देखो ये कैसे हमने सॉल्व किया, one upon three t square minus four t plus one, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, उसको हमने कंप्लीटिंग मेथड स्क्वायर से हमने क्या किया कि यहाँ पर परफेक्ट स्क्वायर बना के इस तरह से कौन से फॉर्मेट में लाया पता है, जो मैंने फॉर्मूले अभी थ्री पॉइंट टू बी के लिए सिखाए थे, कौन से फॉर्मूले, इस फॉर्मूले के फॉर्मेट में लाना और इसके हिसाब समझो ये आ गया तो इसका इंटीग्रेशन ये आ जाएगा, one upon x square minus a square है तो लॉग वाला आ जाएगा। बस जो सेकेंड वाला पार्ट है उसमें ये अप्लाई होगा। मैंने देखो पहले ही बताया था थ्री पॉइंट टू बी कराते समय कि ये फॉर्मूले ये मत समझो कि थ्री पॉइंट टू बी में ही आएंगे, three point two C, three point three, three point four सब जगह आने वाले हैं, इसलिए ये फॉर्मूले अच्छे से याद करो। तो अभी जो मैं बता रहा हूँ थ्री पॉइंट टू सी के लिए, उसके लिए जो भी क्वेश्चन आप सॉल्व करोगे बच्चों, उसमें दो पार्ट हो जाएंगे, न्यूमरेटर और इस तरह से। तो पहला जो पार्ट है वो इस तरीके से सॉल्व हो गया, ओके, यानी कि ये जो मैंने बताया जो डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव ऊपर है तो सीधा लॉग ऑफ डिनोमिनेटर हो गया। दूसरे वाले पार्ट को पहले जो हम कर रहे थे क्वाड्रेटिक इक्वेशन में, इसको कन्वर्ट करके one upon x square minus a square या x square plus a square में कन्वर्ट कर देंगे, और उसके बाद क्या होगा, वो फॉर्मूला अप्लाई करके इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा। तो ये तो हुआ पहला टाइप, ये कि अगर रूट नहीं है तो, रूट होगा तो क्या होगा, रूट होगा तो क्या होगा, चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि इसी में मॉडिफाई करता हूं मैं। अगर रूट होगा तो क्या होगा, ठीक है, रूट होगा तो क्या होगा, चलो रूट वाला भी बता देता हूं मैं आपको।
हम्म। चलो या तो समझो यहीं पर, अगर यही समझो तरीका यही है, रूट होगा तो भी यही तरीका, आपको ये टाइप दिया है या ये टाइप दिया है, दोनों टाइप के लिए तरीका यही है, सिर्फ यहाँ रूट नहीं था यहाँ रूट है, तो फर्क क्या होगा, लास्ट में इंटीग्रेशन निकालते समय फर्क पड़ेगा। क्या होगा देखो, आपने ये कर दिया a into derivative of denominator plus b, और ये डिनोमिनेटर रूट में है, है ना, ये रूट में है डिनोमिनेटर, बस इतना ही फर्क है। तो क्या होगा, वही सब करना होगा, बाद में ये स्प्लिट हो जाएगा इस तरह से, रूट और ये रूट है, समझे, इस तरह से। फिर क्या होगा कि यहाँ पर हमने एक और जो पहला पार्ट I one है, ये कैसे आया कि इंटीग्रेशन डिनोमिनेटर में एक एफ एक्स है जो रूट में है, समझ में आ रहा है, डिनोमिनेटर में एक फंक्शन है जो रूट में है और उस फंक्शन का डेरिवेटिव ऊपर बैठा हुआ है, तो इसका इंटीग्रेशन निकालने का एक अलग तरीका था। क्या था, याद आ रहा है क्या था, टू टाइम्स, टू टाइम्स ये जो रूट एफ एक्स है ये होता है। याद रखो छोटी छोटी मगर मोटी बातें, समझ में आ रहा है। अगर ये रूट रहेगा तो हम इसका इंटीग्रेशन डायरेक्ट लिखते हैं टू रूट एफ एक्स, ये प्रूव्ड है, ये आपको प्रूव करने की जरूरत नहीं है। बहुत से बार ये आने के बाद बच्चे बोलते हैं यार इसको मैं कैसे इंटीग्रेशन निकालूं, सीधा सा ये फॉर्मूला याद रखो ना, इंटीग्रेशन निकालने की जरूरत ही नहीं है। समझ में आ रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ। अगर ये स्क्वायर रूट नहीं होता तो क्या आता, लॉग ऑफ एफ एक्स आता, स्क्वायर रूट होने की वजह से two times root f x आ जाएगा और प्लस सी तो आने वाला ही है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट पार्ट है, नीचे देखो रूट में कोई फंक्शन है और ऊपर उसी फंक्शन का जो है डेरिवेटिव है, ए तो समझो बाहर आ जाएगा ए, तो यहाँ पर ये जो है ये कैसे आ जाएगा, देखो ये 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 कैसे आ जाएगा, ए इंटू इसका टू टाइम्स रूट ये आ जाएगा, हो गया, बस यही बात है। तो ये पहला पार्ट हो गया। अब दूसरा पार्ट कैसे करेंगे, बी अपॉन रूट ये है, तो ए एक्स, इसको भी आप क्या करो, कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से कंप्लीट स्क्वायर होल स्क्वायर बना दो, और ये आ जाएगा वन, बी बाहर आ गया समझो, वन अपॉन रूट में a square minus x square या x square minus a square या x square plus a square, कुछ तो आएगा, और उसका फॉर्मूला हमने पीछे किया हुआ है, वैसे कर देना है, उसका फॉर्मूला मैं बना के फॉर्मूले को अप्लाई कर देना, ठीक है। तो कौन सा था रूट वाला फॉर्मूला वो भी दिखा देता हूँ, चलो आप लोगों को, हम्म, एक मिनट दिखा देता हूँ। देखो ये जो फॉर्मूले थे तीनों कौन से थे, देखो one upon root a square minus x square आया, इस फॉर्मेट में लाके डायरेक्ट उसको sine inverse upon x, sine inverse x upon a कर देना। अगर इस फॉर्मूले में आया तो लॉग कर देना, या इस फॉर्मूले में आया, बस यही करना है यार, बहुत आसान है, बहुत आसान है। अभी चलो मैं क्या करता हूँ तुमको ना एक एग्जाम्पल सॉल्व करके बताता हूँ थ्री पॉइंट टू सी के लिए कि कैसे किया जाए, ठीक है, कैसे किया जाए।
अभी आपके सामने एक एग्जांपल है, i is equal to two x minus three upon three x square plus four x plus five है। तो इसको अब मैं देखो जो तरीका मैंने बताया उससे करने जा रहा हूँ। क्वेश्चन को पहचान लो, कैसे पहचानोगे, नीचे एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, यानी आपको पहचानने क्या बोल रहा हूँ मैं कि ये किस टाइप का है वो देख लो। पी एक्स प्लस क्यू ऊपर है और upon a x square plus b x plus c है, इंटीग्रेशन डी एक्स है। ऐसा जब टाइप रहे तब करना। देखो वही टाइप है ना, a x square plus b x plus c और ऊपर p x plus q. P q और ए बी सी क्या नंबर है कोई, तो तो नंबर चेंज हो जाएगा। जैसे पी और क्यू की जगह टू थ्री है तो ये फॉर्मेट। कभी कभी क्या होता है ये रूट में आ गया तो भी वैसे ही करना, तो यहाँ रूट है नहीं तो रूट के लिए समझो ऐसा आएगा। ये क्वेश्चन आया देखो थ्री एक्स प्लस फोर रूट में देखो आ गया, तो ये कैसे आया, दूसरा टाइप है जो इसी में कर रहे हैं, दोनों का तरीका एक ही है लेकिन समझ में आया। तो कैसे करेंगे देखो यहाँ पर I is equal to ये है, तो मैंने क्या बताया जो न्यूमरेटर है, numerator is equal to a into derivative of denominator करोगे प्लस बी करोगे। ए और बी को एक न्यूमरल या कांस्टेंट है, इस तरह से समझ लो। अब न्यूमरेटर यहाँ पर क्या है टू एक्स माइनस थ्री, वो लिख दो टू एक्स माइनस थ्री। यहाँ ए और बी की वैल्यू भी निकालनी है। ए इंटू डेरिवेटिव ऑफ, देखो ध्यान से, डेरिवेटिव ऑफ डिनोमिनेटर मतलब ये थ्री एक्स स्क्वायर से लेके फाइव तक, three x square plus four x plus five और प्लस क्या है बी, ए और बी को ए और बी रखना, उसकी वैल्यू फाइंड करेंगे। यहाँ पर क्या है न्यूमरेटर इज इक्वल टू है, हाँ माइनस लिख दिया था मैंने, two x minus three is equal to a into, इसका डेरिवेटिव क्या आएगा थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स प्लस फोर आ गया, फोर एक्स का फोर फाइव हट गया प्लस बी। सिंप्लीफाई करो, ए और बी की वैल्यू निकालनी है, six x six a x plus a into four four a plus b, यहाँ पर कंपेयर करो, ये प्लस है, ये two x minus three, compare करो, देखो ये सिक्स ए एक्स और फोर ए प्लस बी साथ में रखो, एक्स के साथ कोएफिशिएंट क्या है सिक्स ए, एक्स के साथ क्या है टू, यहाँ पर करते एक्स का कोएफिशिएंट सिक्स है, एक्स का टू, तो six a is equal to two. यहाँ पर देखो क्या है four a plus b minus three को इक्वल है, four a plus b minus three, इसको इस तरह साइड में आप कंपेयर कर लो या नीचे कर लो, ओके। तो यहाँ पर कि ए क्या आ जाएगा टू अपॉन सिक्स यानी वन अपॉन थ्री आ गया है, ए आ गया वन अपॉन थ्री। यहाँ पर रखो फोर ए क्या है वन अपॉन थ्री यानी फोर अपॉन थ्री हो गया, plus b is equal to minus three, b क्या आ जाएगा minus three minus four upon three, cross multiply किया तो क्या आ गया थ्री थ्री ज़ा nine minus nine minus four, तो माइनस थर्टीन अपॉन थ्री आया। सो ए और बी की वैल्यू आ गई, देखो ए और बी की वैल्यू आ गई, यहाँ रख देना अभी। तो अब ये जो क्वेश्चन कैसे हो जाएगा देखो I is equal to जो क्वेश्चन था देखो इसी में इंटीग्रेशन, जो न्यूमरेटर था, न्यूमरेटर क्या था ए, ए क्या आया हमारा one upon three, one upon three into derivative, अभी डेरिवेटिव ऑफ डिनोमिनेटर मतलब ये देखो यहाँ रख रहे हैं three x square plus four, एक minute, three x square plus four x plus five आया और प्लस बी, बी कितना आया माइनस थर्टीन अपॉन थ्री आया, ये माइनस थर्टीन अपॉन थ्री है। अपॉन क्या आ गया डिनोमिनेटर जो था वही three x square plus four x plus five और यहाँ पर डी एक्स। अभी मैंने क्या किया, अभी तक मैं डेरिवेटिव ले रहा था क्या, इंटीग्रेशन ले रहा था क्या, अभी मैं क्या कर रहा था कि जो क्वेश्चन था उसको उसके टाइप के हिसाब से जो ये तरीका है उस तरीके से मैं कन्वर्ट कर रहा था। मैंने न्यूमरेटर को बदल दिया, न्यूमरेटर को इन टर्म्स ऑफ डिनोमिनेटर बदल दिया। अब ये क्वेश्चन हो गया बहुत आसान, अब आप चुटकी में इसको कर लोगे। कैसे, अब स्प्लिट कर दो, I is equal to ये जो था इसके नीचे एक बार ये लिखो, फिर स्प्लिट करके इसके नीचे एक बार लिखो। तो ये क्या था देखो, इंटीग्रेशन वन अपॉन थ्री बाहर लिख देता हूँ, ये हो गया derivative of three x square plus four x plus five और अपॉन में क्या है देखो three x square plus four x plus five इस तरीके से, और यहाँ पर क्या आ गया डी एक्स, फिर ये प्लस माइनस माइनस हो गया, इंटीग्रेशन आ गया थर्टीन अपॉन थ्री है और अपॉन अपॉन क्या आ गया ये three x square plus four x plus five. यहाँ पर जो थर्टीन अपॉन थ्री है उसको हम कॉमन भी ले सकते हैं। अब दो इंटीग्रेशन के पार्ट्स आ गए, ये I one है ये आई टू है। ओके, तो इसको चाहिए तो हम कैसे कर सकते हैं कि I is equal to I one plus I two रख सकते हैं, या I one minus I two है, समझो यहाँ माइनस है तो आई टू रख दिया। अब जो ये I one था इसको लिख दो I one is equal to one upon three integration, base में ये है ओके, और ऊपर उसका डेरिवेटिव बैठा है, नीचे फंक्शन है ऊपर उस फंक्शन का डेरिवेटिव है। तो इसका इंटीग्रेशन कैसे निकालना था हम लोगों को, इसका इंटीग्रेशन पहले वन अपॉन थ्री है वो लिख दो कांस्टेंट जो था, फिर log of denominator, log of this three x square plus four x plus five, three x square plus four x plus five और प्लस सी, यानी जो पहला पार्ट है, पहला पार्ट ये वो I one है, उसका इंटीग्रेशन हम लोग कर चुके हैं, उसका इंटीग्रेशन हम लोग कर चुके हैं। अब जो दूसरा पार्ट है उसका इंटीग्रेशन निकालना जरूरी है जो आई टू है। तो मैं क्या करता हूँ आई टू सॉल्व करके आपको दिखाता हूँ, जो बिल्कुल थ्री पॉइंट टू बी की तरह है। सो अब आई टू, I one हो गया, आई टू क्या है देखो माइनस यहाँ पर है, बाद में लगाएंगे, थर्टीन अपॉन थ्री को मैं बाहर ले लेता हूँ। फिर ये जो इंटीग्रेशन है, जरा एक स्टेप डायरेक्ट कर रहा हूँ, पहले आई टू में इसको कॉपी कर लेना उसके बाद सॉल्व करना। इंटीग्रेशन ऊपर वन आ गया, यहाँ नीचे से ना मैं एक्स स्क्वायर को कभी भी याद रखो तो एक्स स्क्वायर के साथ कोई नंबर है उसको कॉमन ले लो, तो एक्स स्क्वायर के साथ थ्री है, थ्री कॉमन ले लेता हूँ, तो ये वन अपॉन थ्री बाहर आ गया। यहाँ क्या बचेगा x square plus four upon three x plus five upon three, three common लिया तो जहाँ पर थ्री नहीं था वहाँ अपॉन थ्री आ गया। अब मेरा ये आई टू हो गया, इसको सिंप्लीफाई करूंगा आंसर आ जाएगा। तो देखो यहाँ पर I two is equal to thirteen one ज़ा थर्टीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ये ऐसे ही रखो, इसको कंप्लीट स्क्वायर करने की कोशिश करो। ये जो एक्स के साथ क्या है फोर अपॉन थ्री, उसका हाफ से मल्टीप्लाई करके स्क्वायर करो, तो टू टू ज़ा, तो टू अपॉन थ्री का स्क्वायर, टू का square four upon three square nine, तो यहाँ पर फोर अपॉन नाइन प्लस करना और माइनस करना, x square plus four by three x plus यहाँ पर फोर अपॉन नाइन मैंने प्लस कर दिया, ये जो फाइव अपॉन थ्री है इसमें फोर अपॉन नाइन मैंने माइनस कर दिया और यहाँ पर क्या आ गया डी एक्स। ये जो थ्री पॉइंट टू बी का तरीका था वो तरीका अपना रहा हूँ सेकेंड पार्ट करने के लिए। पहला पार्ट तो आसानी से आ गया, वन अपॉन थ्री जो था लॉग ऑफ डिनोमिनेटर कर दिया। अगर यहाँ रूट होता ना सिर्फ तो ये क्या था टू टाइम्स रूट जो था वो आ जाता। ओके, तो सेकेंड पार्ट अब हम कर रहे हैं। सेकेंड पार्ट में हम क्या करेंगे, सेकेंड पार्ट समझ रहे हैं ना मैं क्या बोल रहा हूँ, ये वाला सेकेंड पार्ट है, इसको आई टू लिया, सिंप्लीफाई करके करें। काफी लंबा चौड़ा सोल्यूशन जाता है ये जो क्वेश्चन इस टाइप का होगा, तो याद रखना, डरना नहीं है आपको। अब इसको मैं सॉल्व करता हूँ, I two is equal to बाहर जो नंबर आया ऐसे ही रखो। अब इसका क्या देखो वन अपॉन, इसको पहले कंप्लीट स्क्वायर करो, ये किसका है एक्स पहला और सब प्लस है तो प्लस, ये फोर अपॉन नाइन मतलब two upon three the whole square है। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, या तो जैसे एलसीएम सिखाया था अपॉन नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन होता, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन माइनस नाइन वन ज़ा नाइन तो वन फोर ज़ा four, fifteen minus four eleven upon nine आया। तो ये क्या आ गया इलेवन अपॉन नाइन, रूट में करेंगे तो रूट इलेवन अपॉन नाइन यानी थ्री का होल होल स्क्वायर। ओके, तो इससे क्या होगा रूट इलेवन का स्क्वायर इलेवन, थ्री का स्क्वायर नाइन, वो रफ वर्क है। थोड़ा एक एक स्टेप उड़ा दे रहा हूँ मैं, काफ़ी लंबे चौड़े सब में आप कर सकते हो डायरेक्ट, नहीं तो बहुत ज़्यादा लंबा सोल्यूशन आ जाएगा। So I two is equal to thirteen upon nine, ये one upon x square plus a square आया। याद आ रहा है क्या था इसका formula, one upon x square plus a square, पहला ही फॉर्मूला था ना, क्या था वन अपॉन ए यानी ये root eleven upon three tan inverse x by a, x क्या है x plus two by three upon a root eleven by three और प्लस सी। यहाँ पर इसको सी टू दे सकते हो, ओके ये, और इधर जो आया था इसके कांस्टेंट को सी वन दे सकते हैं। तो अब अपने को दोनों आ गए, आई टू भी आ गया, देखो ये आई टू है, यहाँ पर अगर कैंसिल करोगे तो ये थ्री से नाइन कैंसिल होकर थ्री आ गया, I is equal to thirteen upon three root eleven tan inverse, इसको भी सिंप्लीफाई करोगे तो three into x three x plus two और अपॉन थ्री, और इधर भी अपॉन थ्री है, दोनों का अपॉन थ्री कैंसिल हो गया, root eleven plus c two. तो ये आई आई टू आया, अरे आई लिख दिया मैंने यहाँ पर, आई टू है। अब फाइनली यहाँ देखो, यहाँ क्या था I is equal to I one minus I two, तो आप क्या करोगे, ये काफ़ी लंबा चौड़ा सोल्यूशन हो रहा है, डरो मत, I is equal to I one minus I two करना। फिर I one क्या आया था, देखो I one यहाँ से येलो में लिखा था मैंने, ये I one जो आया था one upon three log of, so one upon three log of three x square और क्या था three x square plus four x plus five, three x square plus four x plus five plus c one था, फिर minus I two, I two क्या है ये देखो thirteen upon three root eleven, okay tan inverse Three x plus two root eleven और सी टू, दोनों का कांस्टेंट दो अलग लेना है, दोनों यहाँ सी वन और ये सी टू, इसका सी वन इसका सी टू माइनस किया तो एक नया कांस्टेंट आता समझो सी हो गया। तो ये अब आपका फाइनल आंसर हो गया आई का जो क्वेश्चन था इस तरह से। इसमें चाहिए तो वन अपॉन थ्री कॉमन भी ले सकते हैं, बट जरूरत नहीं है, ऐसे ही रखो, ठीक है। तो ये हो गया। ऐसे क्वेश्चंस करने हैं बच्चों, क्या करना है समझ में आ रहा है कि जो न्यूमरेटर है, ऐसा क्वेश्चन आया तो जो न्यूमरेटर है उसको a into derivative of denominator plus b करके स्प्लिट करना, ओके, पहले कन्वर्ट करना, ए और बी की वैल्यू कंपेयर करके फाइंड करना, फिर क्वेश्चन में रख देना न्यूमरेटर को हटा के, फिर ये जो डिनोमिनेटर है दो बार दोनों के नीचे लिखोगे तो दो इंटीग्रल आ जाएगा I one I to. और ये हमेशा सिंपल है, डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव ऊपर है तो क्या होगा, I one कैसे आ जाएगा कि लॉग ऑफ डिनोमिनेटर, ये आ गया। दूसरे वाले को आप कंप्लीट स्क्वायर मेथड से सॉल्व करते जाओ तो वो फॉर्मूला बन जाएगा, जैसे बन गया ना one upon x square plus a square, तो उस फॉर्मूले के हेल्प से दूसरा आ गया। फिर दोनों को यहाँ जैसे मैंने लिया था दो part, I equal to I one minus I two, दोनों आंसर को एक साथ रख दो माइनस करके यहाँ पर, तो आपको पूरा आंसर मिल गया। तो इतना आसान है। अभी इसके अंदर ही देखो यहाँ पर और एक क्वेश्चन मैंने लिया हुआ है, ये सेकेंड आई, इसको भी आप वैसे ही करोगे। ये देखो ये न्यूमरेटर है, तो न्यूमरेटर is equal to क्या करोगे, a into derivative of denominator, ठीक है, प्लस बी। तरीका वही है। अब यहाँ पर डिनोमिनेटर में रूट मत लेना, लेकिन मतलब डिनोमिनेटर में रूट मत लेना, मतलब क्या करना है कि ए इंटू डेरिवेटिव ऑफ ये लेना है, रूट के अंदर का नंबर लेना है, two x square plus two x plus one, याद रखो, प्लस बी, ये करो, इसको हटा के उसकी जगह पर ये लिखना, ओके, पहले कन्वर्ट कर लेना, थ्री एक्स प्लस फोर यहाँ पर है देखो ये थ्री एक्स प्लस फोर लिखना और ए इंटू ये करके इसको सॉल्व करके फिर ए और बी की वैल्यू निकालना, और बाद में ये जो चीज़ है इसको हटा के ए बी के वैल्यू के साथ रखना, फिर इसको स्प्लिट कर देना। तो पहला जो पार्ट है ये रूट में, रूट में एफ एक्स है और उसके ऊपर उसका डेरिवेटिव है, तो उसका आंसर क्या आएगा, two times root f x, है ना, इंटीग्रेशन सॉरी हो गया। और दूसरे पार्ट में क्या आएगा, one upon root x square plus a square का फॉर्मूला आएगा, जो अभी हमने लिया था one upon x square plus a square आया था, रूट नहीं आता, अब रूट में आएगा, या तो a square minus x square आएगा या एक्स स्क्वायर में कुछ भी आएगा, तो उसका फॉर्मूला तो आपके पास है ना, मैंने स्टार्टिंग में ही दिया अभी थ्री पॉइंट टू बी स्टार्ट होने के समय। तो इस तरह से इसको करना है। तो यहाँ पर जो नाइन क्वेश्चन है थ्री पॉइंट टू सी में, सबके सब क्वेश्चन इसी तरीके के हैं, ओके। तो यहाँ पर आपका रिवीजन हो चुका है अभी तक three point one, three point two A, three point two B और थ्री पॉइंट टू सी, यानी कि थ्री पॉइंट टू जो था ए बी सी तीन एक्सरसाइज, ये सब्सटीट्यूशन के ऊपर था। अब हम लोग बढ़ते हैं एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री के ऊपर, ओके। ये क्वेश्चन आप खुद से करो बेटा, एक्सरसाइज का ही क्वेश्चन है। थ्री पॉइंट थ्री और थ्री पॉइंट फोर अब आगे करने जा रहे हैं। देखो बच्चों को लग रहा है कब से सर पढ़ा रहे, कब से पढ़ा रहे, खत्म कब होगा, होगा होगा। थ्री पॉइंट थ्री में इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स है, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स मतलब क्या होता है, u into v rule apply करना होता है। और 3.4 में पार्शियल फ्रैक्शन है, तो जो अभी हम लोग कर रहे थे ना, ये 3.2 सी के लिए पार्शियल फ्रैक्शन बिल्कुल ऐसे ही होता है। ओके, पार्शियल फ्रैक्शन। तो हम लोग अभी जो आप 3.2 सी सीखे तो समझ लो कि आपको 3.4 का भी रिवीजन हो गया। 3.4 बिल्कुल इस तरह से है, जैसे मैंने किया ना न्यूमरेटर को कन्वर्ट करना वगैरह, वैसे ही है। और 3.3 जो है u into we rule करना है, कोई भी दो फंक्शन का मल्टीप्लाई। तो चलो शुरुआत करते हैं 3.3 के कंसेप्ट से। 3.3 पे हम आ गए, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स 3.3 में है और कुछ अलग टाइप का क्वेश्चन भी है। पूरा जो 3.3 है 42 क्वेश्चन है इसके अंदर, 42। तो क्या पूरा करना चाहिए क्या? देखो मैं कुछ बता देता हूँ कंसेप्ट, आपको सब आ जाएगा, टेंशन मत लो। इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स क्या होता है, u into we rule हम अप्लाई करते हैं। इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स मतलब क्या कि कोई भी दो फंक्शन है, अगर इस तरह से समझो कि कोई एक फंक्शन u है, दूसरा फंक्शन v है, दोनों का मल्टीप्लाई है, तो इसका अगर हम चाहते हैं इंटीग्रेशन करना विद रिस्पेक्ट टू x, तो हमारे पास एक फॉर्मूला होता है integration u into v with respect to d x. क्या फॉर्मूला होता है, हम क्या करते हैं कि सबसे पहले इसको L I A T E लिएट, या तो इसको आईलेट भी बोल सकते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग का जो एल और आई होता है वो क्या होता है, लॉगरिथम और इनवर्स। तो ये इतने टाइप के फंक्शन होते हैं, जैसे कि logarithmic function, inverse function, algebraic function, trigonometric function, exponential function. तो अब आपके ये दो फंक्शन वो कौन से टाइप के, पहले आप चेक करोगे कि u और v में से किस टाइप के क्वेश्चन है। सपोज मैं यहाँ पर लेता हूँ e raise to x into sine inverse x और dx। तो यहाँ पर आप देखोगे जो पहला फंक्शन है वो एक्सपोनेंशियल है, दूसरा फंक्शन जो है वो इनवर्स फंक्शन है, ठीक है। तो इसका फायदा क्या होता है, लिएट रूल, इसी दोनों को लिएट और आईलेट दोनों एक ही होते हैं। आप लिएट रूल यूज करो या आईलेट रूल यूज करो, एल और आई लॉगरिथमिक और इनवर्स में किसी को भी पहले और बाद में रख सकते हैं। ये जो लिएट रूल है ये हमको सीक्वेंस बताता है कि कौन से फंक्शन को पहले रखना है, कौन से फंक्शन को बाद में। जैसे कि एक्सपोनेंशियल और ये इनवर्स, पहले कौन आता है आई और ई में से आई, यानी इनवर्स पहले रहना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इसमें साइन इनवर्स एक्स को पहले रख देंगे, फिर एक्सपोनेंशियल को बाद में रख देंगे और फिर सॉल्व करेंगे। ये जो पहला टर्म होता है इसको you consider किया जाता है, दूसरे टर्म को v। Okay, तो कभी भी याद रखना कि आप किसी भी दो फंक्शन का प्रोडक्ट कर रहे हो, यानी इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स कर रहे हो, इंटीग्रेशन ले रहे हो, तो लिएट या तो आईलेट दोनों में से कोई एक रूल अप्लाई करो। ओके, उसमें देखो कि कौन सा फंक्शन पहले आना चाहिए उसको पहले कर दो, और जो फंक्शन बाद में आना चाहिए उसको बाद में कर दो। हाँ ओके, इस तरीके से। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला लिखना चाहूँगा यहाँ पर, मैं इसको मिटा देता हूँ।
एक मिनट, हाँ चलो, इसका फॉर्मूला क्या था देखो, इसका फॉर्मूला है u integration of v with respect to x minus बड़ा इंटीग्रेशन। फिर क्या करना है कि ये जो छोटा इंटीग्रेशन था वापस लिखो v dx, फिर इन टू ये जो पहला u था ना उसका derivative, derivative of u with respect to x। इसको चाहिए तो du by D x इसके पहले भी लिख सकते हो, इसके पहले या इसके बाद में मल्टीप्लाई चलेगा, और ये इस तरह से करना है और विथ रिस्पेक्ट टू x। तो ये फॉर्मूला हो गया, यानी क्या कि पहले u as it is लिखेंगे, फिर v का integration with respect to x, फिर माइनस बड़ा इंटीग्रेशन, फिर ब्रैकेट, उसमें ये जो इंटीग्रेशन v dx यहाँ जो आएगा ना वो सेम रिपीट करने का, फिर ये जो पहला u है उसका डेरिवेटिव, इसको आगे पीछे कर सकते हैं, du by D x को पहले और इसको बाद में। मैं क्यों बार बार ऐसे बता रहा हूँ, ये भी कर सकते हो, क्योंकि बहुत बार मैं जब सिखाता हूँ बच्चे बोलते हैं गलत सिखा या अरे क्या गलत सिखाया <laughs> आगे पीछे कर सकते हैं, टू इंटू थ्री करो या थ्री इंटू टू करो, आने वाला सिक्स ही है। अभी मैंने पिछले बार बताया था आईलेट रूल, तो बच्चे बोलते हैं नहीं नहीं गलत बताया, लिएट रूल होता है। अरे दोनों चलता है, आईलेट और लिएट दोनों चलेगा, आई और एल में फ़र्क नहीं पड़ता, आई और एल में इनवर्स और लॉगरिथमिक में किसी को भी यूवी ले सकते हैं। इसलिए मैं बार बार अभी बता रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि बच्चे यार कैसे हैं, उनको सब बताना चाहिए, नहीं तो वो कंफ्यूज रहते हैं। ओके चलो कोई बात नहीं यार, आपको कुछ टॉन्ट नहीं मार रहा हूँ मैं, मैं बता रहा हूँ कि इस तरह से होता है। चलो इसको मिटा देते हैं अभी और आगे बताता हूँ। इसके अंदर इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स के अंदर आपने देख लिया क्या है ये। हम्म चलो ये फॉर्मूला, इस फॉर्मूले को याद कैसे रखे एक बार वो देखते हैं। हाँ, 3.3 पूरा इस फॉर्मूले के बेसिस पर है बच्चों, 3.3। अब हम एंड में आ गए, 3.4 करेंगे चैप्टर फिनिश। ध्यान से देखो काफी इंपॉर्टेंट है। और ऐसा अगर क्वेश्चन आ गया ना जिसमें दो फंक्शन मल्टीप्लाइड है u into we, तो खुश हो जाने का, क्योंकि कुछ दिमाग लगाना ही नहीं है। तो क्या लगाएंगे, अरे फॉर्मूला लगाना है, u into v d x, बस ये फॉर्मूला अप्लाई करो आंसर आ जाएगा। तो कैसे करना है, जो u है उसको पहले एज it is रख दो, जो v है उसका इंटीग्रेशन कर दिया, फिर माइनस बड़ा इंटीग्रेशन ब्रैकेट, ये जो integration v d x repeat, पहले u का डेरिवेटिव, फिर वापस एक डी एक्स और लिखना है। अब बोलोगे कितने बार लिखना है, तो देखो ये जो छोटा इंटीग्रेशन है उसके v के लिए एक डी एक्स है, जब भी ये आएगा ना उसके साथ एक डी एक्स आएगा ही आएगा, याद रखो ये इसकी परछाई होती है, उसको छोड़ेगा नहीं उसका साथ। हम्म तो इस तरह से, और ये जो बड़ा इंटीग्रेशन है उसके लिए एक डी एक्स। तो ये एक तरीका हो गया, इसके बेसिस पर हम एक एग्जाम्पल भी सॉल्व करके देख लेते हैं। चलो पहले और भी बहुत सारे टाइप्स है, बट मैं आपको एक एग्जाम्पल सॉल्व करके बता देता हूँ। चलो ये एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स कैसे सॉल्व करना, फॉर्मूला कैसे अप्लाई करना। तो ये जो फंक्शन है यहाँ पर आप देख रहे हो, ये कैसा है, एक अल्जेब्रिक फंक्शन है, सिर्फ x, x square, two x ऐसा कुछ होगा तो अल्जेब्रिक बोलते हैं। ये जो है लॉगरिथमिक फंक्शन है। तो अगर आप लिएट या आईलेट रूल लिखते हो तो कौन सा है, देखो पहला अल्जेब्रिक है, अल्जेब्रिक, दूसरा क्या है लॉगरिथमिक, लॉगरिथमिक, इस तरह से।
समझ में आ रहा है? लॉग यानी लॉग, तो पहले एल आता है तो ये लॉगरिथमिक को पहले रखना चाहिए। सीक्वेंसिंग के लिए लिएट रूल यूज करते हैं, ओके, और अल्जेब्रिक को बाद में रखना चाहिए। ये हो गया इस तरह से। अब u into v rule apply करो, यहाँ पर आप लिखोगे हर बार u into v d x, इस तरह से। क्या फॉर्मूला होता है, इन रिपीट एक मिनट, हाँ, पहले u लिखना चाहिए, u फिर छोटा integration v d x minus एक बड़ा integration bracket integration v d x into derivative of u d x. Practice करोगे तो आपको भी इस तरह से याद हो जाएगा। एकदम प्रैक्टिस करते करते बहुत सारे क्वेश्चन अगर आपने सॉल्व किए याद होगा आपको। अब कैसे करेंगे, देखो ये जो फर्स्ट वाला पार्ट है ना बेटा, ये u है, ये u है, और जो ये सेकंड पार्ट है ये v है। ऐसे किया जाए, u मतलब log x, फिर इंटीग्रेशन v, यानी ये जो v है, देखो ये जो है ये v है और ये जो है u है, याद रखो। इंटीग्रेशन v मतलब integration of x square d x minus बड़ा इंटीग्रेशन, फिर क्या करूं, ये जो था ना यही कॉपी करना है यहाँ पर, integration x square d x, फिर डेरिवेटिव ऑफ u मतलब ये जो पहला पार्ट था u उसका डेरिवेटिव, डेरिवेटिव ऑफ u यानी log x का डेरिवेटिव, फिर dx हो गया। बस इस तरह से करना है। अब सिंप्लीफाई कर दो, आपका आंसर आ गया। ये क्या था, आई इंटीग्रेशन जो करना था वो आ गया। log x, इसको देखो हर एक चीज किसी को भी देखा उसका इंटीग्रेट करना चालू किया, ऐसा मत करो। <laughs> log x है उसको पहले रखो, उसके पहले कुछ इंटीग्रेशन साइन है क्या, नहीं। D बाई डी एक्स है क्या, नहीं, तो उसको कुछ नहीं करने का, बेचारे को ऐसे रहने दो। Okay, integration x square d x, x square का इंटीग्रेशन क्या होगा, एक्स क्यूब अपॉन थ्री है ना, x raise to n plus one करते, टू प्लस वन थ्री, नीचे वही आता। फिर माइनस, बड़ा इंटीग्रेशन रखो अभी पहले अंदर, integration x square d x, इसको सॉल्व किया था क्या आया था, वही आएगा, सेम सेम ही आएगा। ओके, फिर log x का डेरिवेटिव तो वन बाई एक्स, इसको ब्रैकेट रखो और इसके बाद ये जो डी एक्स है इसके साथ रहेगा, ये इंटीग्रेशन और डी एक्स हटा तो एक्स स्क्वायर का ही आया। अभी हमने देखो अंदर यहाँ पर ये इंटीग्रेशन सॉल्व किया, ये सॉल्व किया, तो एक प्लस कांस्टेंट सी वन लिख सकते हो यहाँ पर, जब पहली बार एक इंटीग्रेशन सॉल्व किया, क्योंकि अभी एक और इंटीग्रेशन है ना और एक कांस्टेंट आएगा, तो फाइनली एक सी लिख देने का, पहले सी वन लिख दिया। चलो I is equal to log x into x cube by three, तो इसको हम लिख सकते हैं one by three x cube log x, ऐसे जरा जरा अच्छे से लिख दिया, माइनस। अब देखो यहाँ पर ये एक्स और ये कैंसिल होगा तो एक्स स्क्वायर आया, ये थ्री बार ले लो, one upon three integration x square into one x square d x plus constant c one. Okay, तो फाइनली क्या आ गया, ये वन बाई थ्री दोनों में से कॉमन ले सकते हैं, बाद में लो कॉमन। चलो पहले इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, बाद में देखते हैं, क्योंकि इंटीग्रेशन अभी लेना बाकी है ना। एक्स स्क्वायर का integration x cube upon three plus यहाँ से एक और कांस्टेंट बाहर आया सी टू, सी टू और सी वन मिलके ना आया कांस्टेंट सी। ओके, कांस्टेंट के मामले में टेंशन नहीं लेने का।
अब देखो यहाँ पर क्या कॉमन आ गया, x cube upon three common है, हम्म, चलो एक्स क्यूब भी कॉमन आ गया, x cube upon three, x cube upon three common, तो यहाँ क्या बचा log x minus x cube upon three common आया तो वन अपॉन थ्री और प्लस सी। तो ये हो गया हमारा इंटीग्रेशन। देखा कितने आसानी से हमने जो ये फॉर्मूला था, ओके, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का जो ये फॉर्मूला था उसको यूज़ किया, उसको पहले लिएट रूल से रीअरेंज किया और बाद में सॉल्व कर दिया और सिंपल तरीके से हमें आ गया। तो ये u into we rule कैसे अप्लाई करना वो मैंने अभी आपको सिखाया कि किस तरह से आप u into we rule को अप्लाई कर सकते हो। अब पीछे देखते हैं हम लोग u into we rule जहाँ मैं सिखा रहा था कि कुछ और भी टाइप के क्वेश्चन होते हैं बच्चों। यहाँ पर u into we rule तो है ही है, बट 3.3 में अभी हमें कुछ और जो फॉर्मूले देखने हैं, आपने 3.2 बी में देखे थे वैसे ही फॉर्मूले 3.3 में भी हैं, ये वाले फॉर्मूले। बट यहाँ पर क्या है, 3.2 बी में वन अपॉन करके था, वन अपॉन ये था, यहाँ पर वन अपॉन नहीं होगा। तो इनके फॉर्मूले का आंसर पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर समझो कोई इस तरह से root a square minus x square, one upon नहीं है, डिनोमिनेटर नहीं है, कुछ नहीं है, रूट में है, a square minus x square है या x square plus a square है या x square minus a square है, तो कैसे किया जाए। तो यहाँ पर तीनों में डिफरेंस ये है कि जैसे ये a square minus x square root में है, यहाँ पर क्या हुआ, यही चीज़ें प्लस में है, x square plus a square, ये उल्टा भी हो सकता है a square plus x square, क्योंकि प्लस में आगे पीछे रहा तो चलेगा, और यही दोनों यहाँ माइनस में है। तो फॉर्मूले में हम क्या करेंगे, एक्स बाई टू लिखेंगे और ये जो है वो लिख देंगे root a square minus x square. तीनों के अंदर है, पूरा भी हुआ नहीं है, रुको इनकम्प्लीट है, एक्स बाई टू, जब भी ऐसा फॉर्मूला आता है तो पहले एक्स बाई टू लिख के जो है वो लिख देना, यहाँ भी एक्स बाई टू लिखना। देखो तीनों फॉर्मूले एक साथ याद रखने के लिए कंपेयर करके बता रहा हूँ, यहाँ माइनस है, माइनस लगाना, माइनस माइनस था, okay, x square minus a square. फिर क्या करेंगे, जैसे root a square minus x square है, यहाँ पर प्लस, यहाँ पर plus, x square plus a square में plus, x square minus a square वाले में माइनस देना है। फिर क्या करना है, ये जो ए स्क्वायर है देखो सब में ए स्क्वायर, तो a square by two, a square by two और ए स्क्वायर बाई टू करना है। फिर क्या करना है कि ये देखो ये root a square minus x square है, ये साइन इनवर्स वाला टर्म होता है, sine inverse x by a आ जाएगा और प्लस सी। याद रखना जब रूट ए स्क्वायर पहले एक्स स्क्वायर बाद में a square minus x square तो साइन इनवर्स आएगा, अदरवाइज इन दोनों में लॉग आता है। क्या आता है दोनों में, लॉग आता है, दोनों में लॉग आता है। लॉग के बाद क्या आएगा, एक्स आएगा, लॉग एक्स प्लस, यहाँ क्या आएगा एक्स प्लस, फिर ये जो ब्रैकेट है ये सेम एज it is उठा के रख दो, root x square plus a square, root x square. मैं देखो आपको फॉर्मूला बनाना सिखा रहा हूँ कि एकदम रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, कंपेयर करके याद रखो। ये तीन फॉर्मूले 3.3 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इन फॉर्मूले के बेसिस पर क्वेश्चन आपको दिए गए हैं 3.3 में, ओके। तो टाइप पहचानो, वन अपॉन होता तो 3.2 बी में था, सी में था, लेकिन यहाँ पर वन अपॉन नहीं है तो इनका एक्सपेंशन कैसे होगा, अगर ए स्क्वायर पहले और माइनस एक्स स्क्वायर बाद में तो x by two root ये जो था as it is plus a square by two sine inverse x by a. अब यहाँ पर अगर समझो ये ए स्क्वायर पहले ना हो के बाद में हो और x square plus a square है या x square minus a square है, तो ऐसे टाइम पर क्या करेंगे, स्टार्टिंग में एक्स बाई टू और ये जो रूट था वो ही आएगा। अगर ये प्लस है तो प्लस आ गया, ये माइनस है तो माइनस आ गया, ए स्क्वायर बाई टू तो आएगा ही आएगा, तीनों में ये सेम है इतना। यहाँ पर क्या होगा, एक्स स्क्वायर अगर पहले है प्लस ए स्क्वायर या x square minus a square है, यानी ए स्क्वायर माइनस नहीं है, तो लॉग आ जाएगा एक्स प्लस और ये जो था यही उठा के कॉपी कर देंगे एक्स प्लस के बाद। तो इन तीनों फॉर्मूले को याद करो। अगर ये समझो ऐसे होता root a square plus x square तो भी यही फॉर्मूला रहता है, इसका भी सेम फॉर्मूला है क्योंकि ये प्लस में ना आगे पीछे लिख सकते हैं। तो याद रखना ये तीनों फॉर्मूला याद रखो, इसी के बेसिस पर अभी हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये तीन फॉर्मूले आपको आना चाहिए 3.3 के लिए। ओके, चलो अब आगे देखते हैं। एक ऐसा टाइप है जो हमने अभी देखा था कि अगर p x plus q है उसके नीचे a x square plus b x plus c है, अब ये ऐसे है या रूट में है, कैसे भी हो, इंटीग्रेशन डी एक्स है, तो हम क्या करते थे, इसको चेंज करते थे। सेम इसी तरह से अगर इस तरह से बिना अपॉन के डिनोमिनेटर आए पी एक्स प्लस क्यू और अंदर ऐसे आए, तो इसको भी वही करोगे, जो पी एक्स प्लस क्यू है उसको क्या करोगे, ए इंटू डेरिवेटिव ऑफ ये जो रूट वाला नंबर है वो कर दोगे प्लस बी। इस तरीके से आप पी एक्स प्लस क्यू को कन्वर्ट करके फिर सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। ये एक टाइप है, याद रखो। इस टाइप का क्वेश्चन आया तो पी एक्स प्लस क्यू को इसके फॉर्म में कन्वर्ट करना है। जैसे ये अपॉन वाले को करते थे 3.2 के सी में, वैसे ही 3.3 में अपॉन नहीं होगा तो ऐसे होगा तो भी करना है। और इसके अंदर बाद में ये फॉर्मूलेज यूज हो सकते हैं, ये जो फॉर्मूलेज हैं ये यूज हो सकते हैं। करेंगे अभी करेंगे, टेंशन मत लो। एक और टाइप जो आपको 3.3 में सीखना है वो क्या है कि अगर integration e raise to x into एक ब्रैकेट आता है, उस ब्रैकेट में कोई एक फंक्शन है और उसी फंक्शन का डेरिवेटिव उसके बाजू में बैठा हुआ है, अगर उसी फंक्शन का एक डेरिवेटिव बाजू में बैठा हुआ है तो क्या करेंगे, इसका जो आंसर आता है वो आता है e raise to x into ये जो फंक्शन है वही बस हो गया और प्लस सी। इतना आसान आंसर है कि अगर कोई इंटीग्रेशन है ई रेस टू एक्स है, फिर ब्रैकेट में एक फंक्शन है और उसके बाजू में उसका डेरिवेटिव बैठा हुआ है, तो इसका इंटीग्रेशन आएगा e raise to x as it is और ये फंक्शन हो गया। बस ऐसे करना है। इसके बेसिस पर भी एक क्वेश्चन कर लेते हैं। यहाँ पर u into we rule का किया ही था, ये अभी करेंगे, रुको, इसके बेसिस पर कर लेते हैं। जैसे कि देखो यहाँ पर ई रेस टू एक्स है, ब्रैकेट में ये वन अपॉन एक्स है। देखो वन अपॉन एक्स का जो डेरिवेटिव होता है ना वो minus one upon x square होता है। तो अगर मैं बोलूँ वन अपॉन एक्स के बाजू में जो minus one upon x square है वो इसका डेरिवेटिव ही होता है। सॉल्व करोगे तो वही आएगा, अपने फॉर्मूले में भी याद रखा है कि वन अपॉन एक्स का derivative minus one upon x square. तो होगा क्या, यहाँ पर आप दिखा सकते हैं कि since integration e raise to x f x plus f dash x D x is equal to e raise to x into f x plus c. ये जो फॉर्मूला है वो लिख दो कि अगर ऐसा टाइप होगा तो इसका आंसर क्या आएगा, I is equal to e raise to x जो है वो आ जाएगा, और जो किसका डेरिवेटिव कौन है, इसका डेरिवेटिव ये है, तो यानी ये एफ एक्स है और ये एफ डैश एक्स है, तो ये आ जाएगा वन अपॉन एक्स और प्लस सी बराबर। कभी कभी क्या होता है क्वेश्चन में यहाँ कैसे डायरेक्ट दिया था, ये फंक्शन दिया था और इसका डेरिवेटिव बाजू में बैठा हुआ है। कभी कभी क्या होता है इसको मॉडिफाई करना पड़ता है, ओके, सीधे सीधे नहीं दिया हुआ। हाँ ई रेस टू एक्स दिया तो समझ जाना कि ब्रैकेट के पहले ई रेस टू एक्स है, मतलब ये वाला फॉर्मूला अप्लाई हो सकता है। फिर अंदर ब्रैकेट में चेक करने का कि कोई फंक्शन है क्या, उस फंक्शन के बाजू में उसका डेरिवेटिव बैठा है क्या, तो अगर नहीं बैठा है क्या हम उसको ला सकते हैं क्या, तो वैसे करके भी हम ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं थ्री पॉइंट थ्री के लिए। अब एक एग्जाम्पल और देखते हैं, ये वाला एग्जाम्पल कैसे किया जाए। तो अभी मैंने आपको तीन फॉर्मूले बताए रूट वाले जो वन अपॉन में नहीं थे, वो फॉर्मूले हम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले इसको कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है उसको मॉडिफाई करते हैं। यहाँ पर देखो कि ये इंटीग्रेशन है, रूट है, फोर है, इसको आगे पीछे अगर करते माइनस कॉमन लेते तो ये हो जाएगा two x square minus three x, इस तरह से हो गया डी एक्स ऐसे, ठीक है। और यहाँ से टू कॉमन भी ले लेते, I is equal to ये टू कॉमन लेते तो ये हो गया इंटीग्रेशन फोर माइनस टू, ये हो गया x square minus three by two x, ठीक है। अब क्या करते हैं इसको कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड करने के लिए half into coefficient of x, x के साथ क्या है थ्री बाई टू, उससे मल्टीप्लाई करके स्क्वायर करते, थ्री वन ज़ा थ्री का स्क्वायर नाइन, टू टू ज़ा फोर स्क्वायर सिक्सटीन, तो नाइन अपॉन सिक्सटीन यहाँ पर प्लस करो और यहाँ माइनस करो ताकि ये कंप्लीट स्क्वायर बन जाए। यहाँ डी एक्स लिखते जाना है, जब तक इंटीग्रेशन है तब तक डी एक्स है, ओके। अब ये टू यहाँ इंटू है और ये फोर है, दोनों में से टू कॉमन लो, दोनों में से टू कॉमन लो, रूट के बाहर आने के बाद वो टू का स्क्वायर रूट टू हो जाएगा ना, रूट टू बाहर आ जाएगा। और अंदर क्या बचा यहाँ पर, ये फोर में से टू कॉमन आया था तो टू बचा, ये टू कॉमन आ चुका था। यहाँ पर देखो ये एक्स स्क्वायर, इसको ऐसे लिख सकते हैं x square minus three by two x, और ये नाइन बाई सिक्सटीन को three by four the whole square कर सकते हैं, ओके। और ये माइनस, ये देखो ये जो माइनस है और माइनस प्लस हो गया nine by sixteen, nine by sixteen को बाहर कर दिया, अलग ही कर दिया, निकल बाहर। अब क्या होगा, अरे डी एक्स में कहाँ लिख रहा हूँ, उसको अपॉन समझ लिया, ये अपॉन नहीं है, डी एक्स लिखना था यहाँ पर, सामने सामने लिख रहे हैं, ये इस तरह से। I is equal to, ये जो रूट टू है इसको इंटीग्रेशन के बाहर ले लो, हम्म इंटीग्रेशन ये टू अपॉन वन है और ये नाइन अपॉन सिक्सटीन है, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, सिक्सटीन टू ज़ा thirty two, thirty two minus nine, देखो सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू और माइनस नाइन किया तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री और नाइन थर्टी टू होता है बराबर। तो ये अगर करते हैं इसको प्लस टू में टू सिक्सटीन टू ज़ा, अरे ये मैं माइनस क्यों कर रहा हूँ, प्लस करना था, एक मिनट है रुको, उफ, इतना ज़्यादा सम्स कर रहे ना मैं भी कंफ्यूज हो रहा हूँ। देखो ये नाइन अपॉन सिक्सटीन और टू अपॉन वन को प्लस करना पड़ेगा, ये माइनस तो इसके लिए था। सिक्सटीन टू ज़ा thirty two, thirty two plus nine forty one upon sixteen, तो फोर्टी वन अपॉन सिक्सटीन आया, फोर्टी वन अपॉन सिक्सटीन आया, ओके। और माइनस ये जो था इसको करेंगे तो x माइनस ये three by four the whole square आ गया, और ये पूरा क्या है रूट में है, और ये डी एक्स। देखो मैं उस फॉर्मेट में लाने की कोशिश कर रहा हूँ, ओके। अब क्या होगा देखो ये किसका स्क्वायर है, इसको स्क्वायर के फॉर्म में लिखना है, रूट टू इंटीग्रेशन बड़ा रूट फोर्टी वन, ये root forty one upon sixteen यानी फोर, इसका स्क्वायर होता है ये, और माइनस ये है x minus three by four the whole square. अब कौन सा फॉर्मूला है देखो ये पहला फॉर्मूला आया कि root a square minus x square, पहला फॉर्मूला आया। आओ चलो देखते क्या था वो फॉर्मूला। सारी चीजें मैं स्टेप बाय स्टेप अच्छे से बता रहा हूँ बेटा, आपको ध्यान से देखना है, सब आ जाएगा। Root a square minus x square, एकदम ध्यान से देखो फॉर्मूला क्या था कि पहले कांस्टेंट है ए स्क्वायर, बाद में एक्स वाला टर्म है, तो हम क्या करते हैं एक्स बाई टू, ये जो एक्स है उसकी जगह जो भी होगा वो अपॉन टू, फिर ये जो क्वेश्चन है वापस रिपीट कर देते हैं यहाँ पर, फिर प्लस, फिर ये जो ए की जगह है वो ए स्क्वायर बाई टू, फिर साइन इनवर्स करना पड़ेगा x by a plus c, ठीक है। तो चलो करते हैं, अप्लाई करो फॉर्मूला। कैसे करोगे, ये रूट टू तो बाहर था, इसको बाहर ही रखो रूट टू को, इंटीग्रेशन के अंदर था ये, तो क्या था पहले x बाई टू, पहले क्या आया था x बाई टू, यानी x क्या है देखो ये पूरा x है, x minus three by four upon two, ये x बाई टू आ गया, फिर इंटू ये जो ब्रैकेट में था ये पूरा एज it is, यानी ये ये क्या था देखो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, या चलो लिखो जो है जो था वो लिखो, okay, x minus three by four the whole square, ये क्या था x बाई टू इंटू ये आ गया, फिर plus a square by two, a square मतलब ये जो a है इसका स्क्वायर, a का स्क्वायर यानी कि root forty one upon four square a square by two, फिर sine inverse x by a, x यानी क्या था x minus three by four upon a क्या है root forty one upon four plus c. चलो ये हो गया, ये हमारा आंसर आ चुका है। ये रूट टू सबके लिए कॉमन है यहाँ पर। अब क्या करेंगे, सिंप्लीफाई हो सकता है उतना सिंप्लीफाई कर दो, I is equal to root two को डाल दो अंदर चाहिए तो, रुको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। ये क्या हो जाएगा four into x four x minus three, four x minus three आया, और अपॉन फोर, फोर टू ज़ा एट, इस तरह से। ये रूट टू है समझो, बाहर ही रखो इसको, या तो फिर चलो ये रूट टू चाहिए तो इधर ले लो, चलो मल्टीप्लाई कर दिया इंटू ये जो था क्या था रूट फोर्टी वन यानी फोर्टी वन अपॉन फोर का square sixteen minus x minus three by four the whole square है, प्लस ये क्या है रूट फोर्टी वन का स्क्वायर फोर्टी वन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्सटीन टू था थर्टी टू, और ये रूट यहाँ पर आ गया तो ये रूट टू। फिर साइन इनवर्स इसको सिंप्लीफाई करो, four into x four x minus three upon four, और यहाँ का upon four cancel, root forty one plus c, ये हो गया आंसर। तो इस तरह से ये आंसर हो गया। ये जो ये स्क्वायर रूट वाला टर्म है इसको चाहिए ना, तो ये स्क्वायर रूट वाला टर्म सिंप्लीफाई करके यहाँ जो था ये ये भी लिख सकते हैं, x square minus three x by two लिख सकते हैं इसको। अगर ये स्क्वायर रूट वाले टर्म को सॉल्व करते हैं ना तो उसकी जगह पर ये जो था टर्म वापस से देख लो, ये जो टर्म आया था स्क्वायर रूट वाला टर्म ये ये यहाँ पर लिख सकते हैं उसके बदले, लेकिन जो आया वो लिख दो चलेगा, कोई बात नहीं। हाँ इस तरह से देखो हमें सॉल्व करना है, हो गया यहाँ पर ये इस टाइप का क्वेश्चन। तो यहाँ पर मैंने आपको ऑलमोस्ट सब बता दिया है कि कैसे क्वेश्चंस आएंगे। यहाँ पर ई रेस टू एक्स वाला भी बता दिया कि होगा तो किस तरह से, अगर इसका डेरिवेटिव यहाँ नहीं है तो आप एडजस्ट करके अरेंज करने की कोशिश करो, कुछ मॉडिफाई करके आना चाहिए। तो ये 3.3 का कंसेप्ट हो गया। आओ चलो अब 3.4 देखते हैं, पार्शियल फ्रैक्शन। 3.4 पर हम आ गए हैं। एक्सरसाइज 3.4 बड़ा मजेदार है यार। 3.4 लास्ट एक्सरसाइज है, बट ये फुल मार्क्स देगा अगर इसमें से कोई क्वेश्चन आ गया। इंटीग्रेशन बाय पार्शियल फ्रैक्शन होता क्या है ये इंटीग्रेशन बाय पार्शियल फ्रैक्शन? तो देखो बच्चों आपको ना कुछ इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। देखो यहाँ पर क्वेश्चन का टाइप बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइप को पहचानना बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई फॉर्मूले नहीं है, टाइप है। टाइप मतलब कि अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो वैसा करना है, मतलब कैसा करना है बताता हूँ। समझो ये न्यूमरेटर में p x square plus q x plus r कुछ तो है, और यहाँ पर x minus a, x minus b, x minus c, तीन अलग अलग फैक्टर्स है डिनोमिनेटर में। या तो x minus a the whole square है इंटू एक्स माइनस बी है, या तो x minus a into x square plus b x plus c, इस तरह से फैक्टर्स है डिनोमिनेटर में। तो आप इसको कन्वर्ट करोगे, ए अपॉन पहला फैक्टर क्या था एक्स माइनस ए, ऐसे कर दोगे, प्लस जो दूसरा एक्स माइनस बी है उसके लिए, फिर प्लस जो तीसरा एक्स माइनस सी है उसके लिए, यानी तीन अलग अलग फ्रैक्शन बनाओगे। पहले में ए आ गया, बी आ गया, सी। अब ये कैपिटल ए बी सी क्या है, एक अननोन वैल्यू है, एक कांस्टेंट है, कोई तो नंबर है, वो आप फाइंड करोगे बाद में कंपेयर करके, इस न्यूमरेटर को इसके साथ कंपेयर करके फाइंड करोगे। अगर ये तीनों के तीनों अलग है, x minus a, x minus b, x minus c, तो थ्री है तो थ्री फ्रैक्शन आएंगे। बट यहाँ पर देखो x minus a the whole square है, x minus ए रिपीट हुआ है, दो बार है, x minus a into x minus a, तो इसको आप ऐसे करोगे a upon x minus a the whole square plus, एक बार ये होल स्क्वायर है, फिर उसी को b upon x minus a वापस लिखोगे, बिकॉज इन दोनों का एलसीएम यही होता है। तो दो बार जब करोगे x minus a the whole square है तो एक बार वो होल स्क्वायर रहेगा और एक बार वो अकेला रहेगा, फिर ये जो एक्स माइनस बी है वो सी करके आ जाएगा। तो ये भी तरीका याद रखो। यहाँ पर तीन थे तो तीन फ्रैक्शन आया था, बट दो होने के बाद भी तीन फ्रैक्शन क्यों आए, क्योंकि ये x minus a the whole square है, इसके अंदर दो चीज़ें होती है, x minus a the whole square और एक्स माइनस ए दोनों का एलसीएम ये होता है, इसलिए इसको दो बार लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ क्या कर सकते हैं, देखो p x plus q x plus r upon ये एक एक्स माइनस ए और ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्वाड्रेटिक टाइप है। अब क्या करोगे, a upon first factor x minus a plus b upon second bracket जो है वो x square plus b x plus c, इस तरीके से। तो ये टाइप है, बस इसको बोलते हैं पार्शियल फ्रैक्शन। इसको याद रखो। यहां पर जितने डिनोमिनेटर में फैक्टर्स है उन तीनों के लिए तीन फ्रैक्शन आ जाएगा। दो है अगर स्क्वायर में है तो भी तीन आएगा, इसको रिपीटेड बोलते हैं। ये नॉन रिपीटेड है, ये रिपीटेड है फ्रैक्शन, और यहाँ पर दो अलग अलग है, एक क्वाड्रेटिक टाइप में है और एक सिंगल है। तो बस ये ध्यान रखना है। क्वेश्चन कैसे आएंगे, यहाँ जो 3.4 आपके टेक्स्ट बुक में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, बट जो भी क्वेश्चन है इस टाइप के है। और अगर 3.4 का आ गया तो खुश हो जाना, क्योंकि इसका आंसर निकालना बहुत ईजी होता है, इसमें दिमाग नहीं चलाना पड़ता। हमें ये चलाना है कि सिर्फ ये जो क्वेश्चन है इसको हम उस टाइप में कन्वर्ट कर दे पार्शियल फ्रैक्शन में, और बाद में हमेशा आपको एक ही आ जाएगा कि जैसे वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन टाइप आ जाएगा, तो इसका इंटीग्रेशन क्या होता है, वन अपॉन एक्स का लॉग एक्स। लास्ट में इंटीग्रेशन का हमेशा यही फॉर्मूला यूज होगा, integration of one upon x is equal to log x. बस इंटीग्रेशन का कोई फॉर्मूला याद रखने की जरूरत नहीं है, सिंप्लीफाई करने की जरूरत है। सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, तो देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन है I is equal to integration three x square plus four x, numerator कुछ भी होने दो ना, उससे टेंशन नहीं है। यहाँ पर देखो एक्स स्क्वायर माइनस वन मतलब क्या होता है बेटा, एक्स स्क्वायर माइनस वन यानी वन स्क्वायर, तो दोनों को एक बार प्लस कर सकते हैं, एक बार माइनस कर सकते हैं। तो using that we can split this x plus one x minus one, इसको थोड़ा सा मैंने फैक्टराइज कर दिया अच्छे से, तीन फैक्टर आ गए। कौन सा टाइप हो गया बोलो, पहला टाइप हो गया। क्वेश्चन को थोड़ा सा मैंने मॉडिफाई किया बेटा और कुछ नहीं। So I is equal to, अब इसको मैं क्या करूंगा, इंटीग्रेशन लेने के लिए मैं इसको सीधा अलग से लिखूंगा, मतलब इंटीग्रेशन फॉर्म में नहीं लिखता हूँ, इसको सीधा लिखता हूँ three x three x square plus four x minus five upon ये जो था x plus one x minus one x plus two is equal to ये लिखा। इसके बाद ए अपॉन ए क्या है, x plus one plus b upon x minus one plus c upon x plus two, इस तरह से हमने लिख दिया है ना। मैंने सिखाया ना अभी पार्शियल फ्रैक्शन कि पूरा का पूरा जो फ्रैक्शन, इसको फ्रैक्शन बोलते हैं, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर, भिन्न बोलते हैं। इस भिन्न को क्या करो, फ्रैक्शन को तीन पार्ट में कर दिया। ओके, यहाँ तीन फैक्टर है, तीनों में कर दिया। अब क्या होगा देखो बेटा कि यहाँ पर ये जो न्यूमरेटर है वो लिखो three x square plus four x minus five, और ये जो ए है ना ए, इसके नीचे कौन है, एक्स प्लस वन, उसको छोड़ के ये दोनों के जो डिनोमिनेटर उससे मल्टीप्लाई कर दो। एलसीएम मेथड है ये, a into x minus one और एक्स प्लस टू, ये हो गया, समझे। इस ए का मल्टीप्लाई इन दोनों में किया, प्लस ये जो बी है, बी का डिनोमिनेटर छोड़ दो, बचा कौन, इन दोनों का मल्टीप्लाई बी में कर दो, x plus one x plus two, फिर प्लस सी, सी के नीचे क्या एक्स प्लस टू, उसको छोड़ दो, इन दोनों का मल्टीप्लाई सी में करो, x plus one x minus one हो गया। अब हमने क्या किया, अच्छा दोनों का डिनोमिनेटर क्या गया, इन इनका जो मल्टीप्लाई होगा डिनोमिनेटर का, x plus one x minus one x plus two, okay, ये जो मल्टीप्लाई होगा तो ये दोनों डिनोमिनेटर सेम हो जाएंगे, कैंसिल आउट होंगे, इसलिए मैंने उसको लिखा ही नहीं, खाली वो स्टेप बढ़ेगा। ओके, इसका numerator is equal to A into इन दोनों का मल्टीप्लाई, बी इंटू उसके खुद खुद के डिनोमिनेटर को छोड़ के बाकी के दोनों से मल्टीप्लाई करना। अब क्या होगा देखो, यहाँ पर हम क्या करेंगे कि ए बी सी की वैल्यूज निकालनी है। ए बी सी की वैल्यू देखो, ये अलग तरीका है, इंटीग्रेशन नहीं कर रहा हूँ मैं। अब बोलोगे कि सर क्वेश्चन में तो इंटीग्रेशन करने बोला, हाँ भाई इंटीग्रेशन करना है। मैं क्या कर रहा हूँ, ये जो फ्रैक्शन है उसको सिंप्लीफाई कर रहा हूँ। सिंप्लीफाई करके इसको मैं ऐसे फॉर्म में बदल दूंगा कि जिसका इंटीग्रेशन लेना बहुत आसान हो जाएगा, इस टाइप का इंटीग्रेशन आ जाएगा। तो अभी हम सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ ए बी सी की वैल्यू निकालेंगे। ए बी सी की वैल्यू कैसे निकालोगे, तो एक बार देखो यहाँ पर x माइनस वन है ना, तो एक बार x की जगह वन रखना, जिससे ये जीरो हो जाएगा। समझ में आ रहा है? मतलब एक बार क्या करता हूँ, put x is equal to one रखता हूँ। फिर जैसे x प्लस टू है ना, तो x की जगह माइनस टू रखो, minus two plus two zero हो जाएगा। तो क्या करता हूँ, put x is equal to minus two. फिर तीसरा कौन सा था, जैसे x प्लस वन माइनस वन था तो x की जगह वन रखे, x प्लस टू था तो x की जगह minus two, x plus one है तो x की जगह माइनस वन रखो, put x is equal to minus one. ये एक तरीका है। इससे क्या करेंगे, इसमें से एक एक, तीनों में से एक एक को जीरो करते जाएंगे। जैसे कि मैं बताता हूँ, x की जगह मैंने वन रखा, ठीक है, तो क्या आ जाएगा आंसर देखते हैं। X की जगह वन रखा तो three into one square plus four into one minus five is equal to, यहाँ one minus one zero, zero into everything is zero, zero plus यहाँ पर वन रखा तो वन प्लस वन, देखो ये b, one plus one two, one plus two three, plus यहाँ देखो x की वन रखा, one minus one zero, zero into everything zero. तो यहाँ क्या आ गया देखो, ये आंसर क्या आ गया इसका, one square one, one into three three, four into one four, three plus four seven, seven minus five two is equal to, एक मिनट क्या आ गया, two is equal to zero plus zero zero हटा दिया, two into three six b, six b आया। सो बी क्या आ जाएगा यहाँ पर, अगर मैं बी की बात करूँ, बी क्या आ गया, सिक्स यहाँ है तो two upon six, one upon three आ गया। तो आपको बी की वैल्यू मिल गई वन अपॉन थ्री, इस तरह से। तो बिल्कुल इसी तरह से जैसे मैंने एक को जीरो किया ना, अभी put x is equal to, table बनाने की जरूरत नहीं है, मैं आपको आइडेंटिफिकेशन के लिए अच्छे से कर रहा हूँ। अभी x is equal to minus two रखते हैं, यहाँ x की जगह minus two, minus two square plus four into minus two minus five अब ये देखो, ये minus two plus two zero, zero into everything zero, plus minus two plus two zero, zero into everything zero, plus c into minus two plus one minus one, minus two minus one minus three. Simplify करो इसको, minus two square four, four three ज़ा twelve, twelve minus eight four, four minus five one, minus one, four minus five minus one, ये ब्रैकेट नहीं लगाते, ओके। चलो is equal to zero zero हट गया, तो minus minus plus three into one three, three c. So finally c क्या आ गया, माइनस वन अपॉन थ्री। देखो सी आ गया, बी आ गया, सी आ गया। अब यहाँ पर अपने को ए आ जाएगा, ये सही किया है ना मैंने, minus two square four three ज़ा twelve minus eight, twelve minus eight four, four minus one बराबर है। चलो एक्स की जगह माइनस वन रखो इसके अंदर, एक्स की जगह माइनस वन रखो। ये तरीका थोड़ा सा लेंथी तरीका है, बट एक बार आपने इसको अप्लाई करके ए बी सी की वैल्यू निकाल दी ना, फिर आसान लगेगा। एक्स की जगह माइनस वन रखा तो ये ए है, एक्स की जगह minus one minus one minus two, minus one plus two तो वन आ गया। फिर ये minus one plus one zero और ये भी minus one plus one zero, zero into everything zero, तो ये जीरो और जीरो आया। सो ये क्या हो गया, minus one square one, one into three three, three minus four, three minus four minus one, minus one और minus five minus six is equal to one into minus two minus two a, minus two a. तो यहाँ से टू थ्री ज़ा सिक्स, तो ए की वैल्यू क्या आ गई थ्री। तो इस तरह से ए बी सी की वैल्यू आ चुकी है। आपने देखो ए बी सी इस तरह से आप निकाल लोगे। हम्म, अब क्या करेंगे देखो, अब ए बी सी आ गया। अब ये जो क्वेश्चन था आ, ये इंटीग्रेशन रिक्वायर्ड इंटीग्रल, इसको मॉडिफाई करते हैं। यहाँ पर मैं थोड़ा छोटा करके आपको दिखाना चाहूँगा। हम्म, अब यहाँ पर लिखता हूँ देखो, रिक्वायर्ड इंटीग्रल इज, इस तरह से लिखते। Then I is equal to क्या था देखो, ये इंटीग्रेशन ऑफ, इंटीग्रेशन ऑफ जो क्वेश्चन था उसको मॉडिफाई किए थे हमने, इसको मॉडिफाई किया था a upon x plus one. तो ए क्या आया देखो, a three upon x plus one plus b upon b क्या आया one upon three upon b upon क्या था x minus one plus c upon c क्या आया minus one upon three upon x plus two, ये आया। ओके, तो हमने क्या किया, जो क्वेश्चन था उसको हमने बदल दिया, जो क्वेश्चन था उसको हमने बदल दिया, आपके सामने यहाँ पर है। चलो दिखाई तो दे ही रहा होगा, हम्म, काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया लगता है, चलो कोई बात नहीं। I is equal to, अब क्या करेंगे, इंटीग्रेशन सबको दे दो, इंटीग्रेशन ये हो जाएगा three upon x plus one d x आ जाएगा इसके पास, हो गया। अब ज़्यादा मेहनत नहीं, वन अपॉन थ्री बाहर आ गया, integration one upon x minus one d x, फिर माइनस प्लस है तो माइनस हो गया, वन अपॉन थ्री बाहर लिया, integration one upon x plus two d x, इस तरह से हो गया। जो इंटीग्रेशन है ना सबके पास लेके गए और डी एक्स भी सबके पास लाए। अब इंटीग्रेशन निकालना देखो कितना आसान हो जाएगा। I is equal to I is equal to ये थ्री है तो three into one upon x plus one का इंटीग्रेशन लॉग जो ये एक्स प्लस वन है इसका अगेन डेरिवेटिव लेके मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स का डेरिवेटिव वन ही होता है, कुछ नहीं आएगा। फिर प्लस वन अपॉन थ्री इसका integration log x minus one, okay इसका वापस डेरिवेटिव लोगे तो वन ही आएगा। चलो माइनस माइनस है ये one upon three log x plus two आ गया, ये हो गया आपका आंसर। बस देखो इंटीग्रेशन निकालने में टाइम लगा, बिल्कुल नहीं, खाली हमको ये सॉल्व करने में टाइम लगा, ये जो है ये हमको सॉल्व करने में टाइम लगा, ओके ये सिंप्लीफाई करने में टाइम लगा। ये पार्शियल फ्रैक्शन है, जो फ्रैक्शन था उसको a upon b upon c upon तीन पार्ट कर दिए, तीनों को हमने क्या किया कंपेयर करके ए बी सी की वैल्यू निकाली और बाद में इस क्वेश्चन को इसको हमने रिप्लेस कर दिया, है ना, इस क्वेश्चन को इससे रिप्लेस कर दिया ए बी सी की वैल्यू के साथ, और इससे क्या हो गया कि ये तीनों का जो इंटीग्रेशन है लॉग के फॉर्म में आ गया। अब इसको और सिंप्लीफाई भी कर सकते हो आप, क्या कर सकते हैं, थ्री कॉमन ले लो, थ्री कॉमन ले लिया तो ये क्या हो गया लॉग एक्स प्लस वन, अब यहाँ तो थ्री था नहीं, फिर भी थ्री कॉमन लिया तो थ्री से डिवाइड किया तो ये वन अपॉन एक मिनट हाँ, थ्री कॉमन लिया तो यहाँ थ्री था, थ्री कॉमन आ गया, यहाँ क्या होगा थ्री कॉमन लिया तो थ्री से मल्टीप्लाई थ्री से वन अपॉन नाइन हो गया ये, ओके फिर लॉग एक्स माइनस वन, हम्म ये दोनों में वन अपॉन थ्री आया क्या, एक मिनट हाँ एक मिनट, ये भी वन अपॉन थ्री है, तो इधर से भी अगर थ्री कॉमन लिया तो क्या हो गया वन अपॉन नाइन आ गया, या तो वन अपॉन थ्री कॉमन लेते ना, वन अपॉन थ्री कॉमन लेते, एक मिनट हाँ मैं ना थ्री कॉमन लेने से अच्छा ना वन अपॉन थ्री कॉमन लेता हूँ, ये दोनों में वन अपॉन थ्री है ना तो वन अपॉन थ्री कॉमन लेते हैं, वन अपॉन थ्री कॉमन लेते हैं, तो यहाँ तो थ्री था, वन अपॉन थ्री कॉमन लिया तो थ्री है समझो, यहाँ से वन अपॉन थ्री ये दोनों में था इसलिए मैं वन अपॉन थ्री लेता हूँ। तो जब वन अपॉन थ्री लूँगा ना तो इस थ्री के पास वन अपॉन थ्री तो है नहीं, चलो मैं एडजस्ट करता हूँ, वन अपॉन थ्री का मल्टीप्लाई करता हूँ थ्री का, थ्री थ्री कैंसिल हो गया थ्री आएगा। अब वन अपॉन थ्री अगर कॉमन लेता हूँ तो यहाँ थ्री थ्री ज़ा नाइन बच जाता है ये पहले वाले में, फिर यहाँ से वन अपॉन थ्री कॉमन ही आ गया, ये क्या था ये, फिर minus one upon three common गया तो ये हो गया। इसका फ़ायदा क्या होगा, इसका फ़ायदा कुछ होगा? यस देखो मैं बताता हूँ क्या फ़ायदा होगा। इसको सिंप्लीफाई कर रहे हैं ना, सिंप्लीफाई करने के लिए ही ये हो रहा है, देखते हैं हाँ। चलो क्या होगा यहाँ पर I is equal to ये हो गया वन अपॉन थ्री, ये देखो ये लॉग है ना, सबका लॉग कॉमन लेते हैं, ये जो नाइन है ये पावर में चला जाएगा तो ये क्या हो जाएगा लॉग कॉमन, ओके सबका ये है एक्स प्लस वन और ये रेस टू नाइन हो गया, फिर ये प्लस है, लॉग कॉमन है तो प्लस का हो गया मल्टीप्लाई, फिर ये है एक्स माइनस वन, ये माइनस है तो अपॉन हो गया log common x plus two. तो इस तरह से लॉग के बाद ये जो है पूरा मैंने कर दिया।
सबका लॉग जो है कॉमन ले लिया और ये लॉग के पहले नाइन था जो पावर में चला गया, प्लस था इंटू हो गया, माइनस था डिवीजन हो गया। तो यहाँ पर हमें आई की वैल्यू मिल चुकी है। देखो इस तरह से, मतलब ये जरूरी है क्या करना, सब लॉग है तो कॉमन ले लेना चाहिए और लॉग के पहले कुछ होगा तो उसको पावर में डाल देना चाहिए। तो ये थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो गया, मैं थ्री कॉमन ले रहा था बट यहाँ दोनों वन अपॉन थ्री था तो वन अपॉन थ्री कॉमन ले लिए। जितना सिंप्लीफाई होता है उतना सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो ये काफ़ी आसान तरीके से मैंने आपको बताने की कोशिश की है। ये होता है पार्शियल फ्रैक्शन। अगर यहाँ पर ये तीन टर्म थे, ओके, और एक दूसरा जो मैंने बताया था यहाँ पर आपको कि अगर इस तरह से P x square plus Q x plus R upon x minus A और ये है तो आप कैसे करोगे, तो ये दो ही टर्म लोगे, ए अपॉन पहला और बी अपॉन दूसरा। अब इसको करते समय फिर वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन वाला टाइप बनेगा कि x square plus a square या a square minus x square, वो वाले टाइप का फॉर्मूला बनेगा, तो आपको करना होगा। तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, 3.4 जो पार्शियल फ्रैक्शन है उसके टाइप का भी रिवीजन कर लिया है। सो स्टूडेंट्स, काफ़ी बड़ा चैप्टर था इंडेफिनेट इंटीग्रेशन, एक ही लेक्चर में पूरा करने की कोशिश की है मैंने और बहुत दिनों से रुका हुआ था। क्वेश्चन बैंक भी दे रहा हूँ, One Shot Lecture अब देने की कोशिश करूंगा पूरे, ताकि आपके रिवीजन भी हो जाए, क्वेश्चन बैंक भी देने की कोशिश करूंगा, जितना मुझसे हो सकता है देने की कोशिश करूंगा। ये मैं सोच रहा था कि एक ही लेक्चर में पूरा इंटीग्रेशन दूं और आज ये पूरा मैंने किया है। 3.1, 3.2 A B C, 3.3, 3.4, हर एक एक्सरसाइज के अंदर जितने भी कंसेप्ट है, फॉर्मूले है, टाइप्स है, सब मैंने बताने की कोशिश की और हर एक के ऊपर मैंने एग्जाम्पल्स भी लिए। जहां पर 40 से 50 क्वेश्चन एक एक एक्सरसाइज में थे, वहां पर भी मैंने 3 से 4 जो एग्जाम्पल सॉल्व करके आपको बताया कि किस किस टाइप के क्वेश्चन होंगे। तो ये जो पूरा लेक्चर है बहुत ही यूजफुल है। अगर आप सिर्फ ये एक लेक्चर देख लिए होंगे तो आपका पूरा चैप्टर रिवाइज हो गया होगा। ओके, इसके बाद मैं चाहूँगा कि आप क्वेश्चन बैंक में जो क्वेश्चन है, अगर आपका पूरा इंटीग्रेशन तैयार हो चुका है तो उसको भी जरूर सॉल्व करो, जिससे आपको पता चलेगा कि अलग अलग टाइप के क्वेश्चन आप सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं। स्टूडेंट्स, बहुत मेहनत लग रही है ये सब लेक्चर रिकॉर्ड करने में। पहली बार अगर चैनल पर हो तो सब्सक्राइब जरूर करना और सब्सक्राइब किया होगा तो अपने दोस्तों में जरूर फैलाना। यार ऐसा लेक्चर आपको किधर नहीं मिलेगा कि एक ही लेक्चर में पूरा इंटीग्रेशन सॉल्व करके दे दिया। ओके, इसके पहले के भी जो चैप्टर है, derivative, differentiation, application of derivative और ये इंटीग्रेशन हो गया, लॉजिक, मैट्राइसिस, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, छह चैप्टर हमारे वन शॉट हो चुके हैं। बचे हुए चैप्टर भी जल्दी से जल्दी लेके आऊँगा, ठीक है। चैनल पर बने रहो और जितना हो सकता है उतना चैनल को शेयर जरूर करो यार। मिलते हैं अगले लेक्चर में। Bye everyone.